तो आगे हम बात कर रहे हैं बच्चों reactions of aldehydes and ketones की। एमओपीज हुए सारे, एमओपीज की पूरी कहानी हमने देखी। एमओपीज की कहानी में क्या था कि आप गए और रोजी से आपने पूछा कि चलो भाई गोवा में जा रहे हैं घूमने, सेंट स्टीफन गार्डन वार्डन जो भी है चर्च वर्च जाएँगे, ऑल दोज थिंग्स वो हमने देख लिया, शॉर्टकट मैंने आपको बता दिया। अब आते हैं reactions of aldehydes and ketones पे, ठीक है। तो रिएक्शंस ऑफ Aldehydes Ketones के लिए एक छोटी सी सिंपल सी स्टोरी है, सिंपल सी कहानी है, पहले वो देख लेते हैं और फिर उसके बाद अगेन उसके डिटेल्स में जाएँगे। तो हुआ ये कि आप तो गए my dear रोजी के पास और आप बोले अच्छा चलो गोवा वोवा जाएँगे घूमेंगे एंड ऑल that. उसने कर दिया आपका आइडिया रिजेक्ट। क्या कर दिया उसने? आपका आइडिया रिजेक्ट कर दिया। तो you gave her another choice कि भाई ठीक है चलो ठीक है गोवा नहीं जाना है कोई बात नहीं, तो you give her what, another another choice, ठीक है। And the choice that you gave was to go to Rajasthan, ठीक है, कि गोवा नहीं जा सकते, चलो ठीक है अपन राजस्थान जाएँगे। इससे क्या याद रहेगा? Reactions of aldehydes and ketones. A से क्या याद रहेगा? You give her another choice, that is A से रहेगा एडिशन रिएक्शंस, एन से क्या रहेगा? Nitration reaction, C H O, C Cannizzaro, H से हैलोफॉर्म, ओ से ऑक्सीडेशन और आर से आपका रिडक्शन। यस, और ए से आपका एडिशन भी है और अल्डोल भी है। ए से कौन से दो रिएक्शन है बच्चों? Addition and aldol condensation, right. Very simple trick to remember all the reactions of aldehydes and ketones. फिर से देखो, A N A C H O, C H O तो पता ही अल्डिहाइड का ग्रुप ही है, वो तो इजीली याद रह जाएगा, C H O, yes, and obviously R, right. A से क्या आया पहला? एडिशन रिएक्शंस। तो अल्डिहाइड और कीटोन में ध्यान से जरा सुनना अभी बात को, कॉन्सेप्ट को समझना, फिर एक एक करके रिएक्शंस को समझेंगे एज यूजुअल। कॉन्सेप्ट क्या है? अल्डिहाइड और कीटोन में कॉमन क्या है? कार्बोनिल ग्रुप है, बोलो हाँ या ना। तो इनके बीच में कॉमन क्या है बच्चों? इनके बीच में कॉमन है कार्बोनिल ग्रुप, करेक्ट। और कार्बोनिल ग्रुप में क्या है? पाई बॉन्ड है। और जहाँ पाई बॉन्ड होता है वहाँ पे क्या कर सकते हो आप? आप पाई बॉन्ड को ब्रेक करके चीजें उसमें ऐड कर सकते हो, यस और नो। तो कार्बोनिल ग्रुप का प्रेजेंस है तो इससे एडिशन रिएक्शन बहुत आसान हो जाएगा। ये बात तो हम लोग लॉजिकली मान सकते हैं। क्या ये बात समझ में आई सबको, सब बच्चों को?
यस, जिस भी फंक्शनल ग्रुप में एक पाई बॉन्ड है, जैसे कि ये सी डबल बॉन्ड है, तो हमेशा अपन क्या कर सकते हैं, अपन पाई बॉन्ड को ब्रेक करके something we can add on both sides. Yes और नो? क्या हमने एल्कीन्स में भी ये चीज देखी थी? एल्कीन्स में भी हम एडिशन रिएक्शंस करते थे, है ना? तो इसीलिए जो सबसे पहला फंडा है एडिशन रिएक्शंस का, वो काफी लॉजिकल और एक्सपेक्टेड है कि भाई कार्बोनिल ग्रुप है तो एडिशन रिएक्शंस तो होने ही हैं, सीधी बात है। सेकेंड सेट है जो नाइट्रेशन, वो ऑब्वियसली हम लोग हमारे शान, शान रिएक्शंस जो है ना, कौन सा, सल्फोनेशन, हैलोजिनेशन, फ्रीडल क्राफ्ट और नाइट्रेशन, उसमें ऑलरेडी देख चुके हैं। नाइट्रेशन ये आपका बेंजाल्डिहाइड में होगा, तो सवाल ही नहीं ऑफ कोर्स, है ना। उसके बाद के जो दो रिएक्शन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, जिनको मैंने स्टार मार्क भी किया हुआ आपको दिख रहा होगा, aldol condensation and Cannizzaro reaction, right? Aldol and Cannizzaro. In fact आप बोल सकते हो अल्डोल, कैनिजारो और हैलोफॉर्म तीनों ही काफी इंपॉर्टेंट है। अल्डोल, कैनिजारो और हैलोफॉर्म, ये जो तीन रिएक्शन है Aldehydes Ketones के, बच्चों मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, ये तीनों रिएक्शन पे आपको, आप कोई भी एग्जाम दो, बोर्ड का हो, मतलब theory का एग्जाम हो, सीईटी का हो, NEET का हो, जेई का हो, मेंस का हो, एडवांस का हो, 101% इन तीनों टॉपिक्स पे आपको क्वेश्चन आने ही आने हैं। ये तीन रिएक्शन के बेसिस पे इसके मैकेनिज्म, इसके प्रोडक्ट, इसके एग्जाम्पल, इसकी कंडीशंस के ऊपर आपको क्वेश्चन आने ही आने हैं। ये गारंटीड क्वेश्चंस है ये तीनों। तो इस पूरे लेक्चर में इसको बहुत ध्यान से सुनना, कौन से ये तीन पार्ट्स को, क्लियर है? कौन से पार्ट्स पे फोकस करेंगे अपन? एल्डोल, कैनिजारो, हैलोफॉर्म, वो क्या क्या है हम लोग एक एक को उठा उठा के अभी डिटेल में करने वाले। ऑक्सीडेशन में there are three varieties, Fehling's, Tollens and Schiff's, ये मैंने नाम मेंशन किए पहले, अभी डिटेल में आज पढ़ाऊँगा। रिडक्शन में भी there are two varieties. Addition में there are five different reaction. So you will realise कि जैसे एमओपीज बहुत सारे थे अल्डिहाइड कीटोन के, रिएक्शंस भी काफी सारे हैं। There are many further subdivisions within a certain given reaction, right? So again, like always, what we'll do is we'll pick one and we'll do it in detail. चलो, सबसे पहली कैटेगरी कौन सी थी? एडिशन रिएक्शंस की, राइट? पहली कैटेगरी आपकी थी एडिशन रिएक्शंस की। तो एडिशन एडिशन रिएक्शंस में G A N A H A, G A N A H A, इसे गाना हा ऐसे इजीली आपको एक छोटा सा नेमोनिक बना के याद रखना है। क्या है? G A N A H A. समझ में आ रही बात? जी से पहला है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, फिर ए से अल्कोहल, फिर एन ए से N A H S O three sodium bisulphite, H से हाइड्रोजन साइनाइड एच सी एन, और ए से ammonia and its derivatives, right? चलो अब एक एक रिएक्शन उठा के अपन डिटेल में बात करेंगे। You will realise कि इसमें से काफी सारी चीजें मैं आपको बायोमोलिक्यूल चैप्टर में ऑलरेडी बता चुका हूं। क्यों आपको ऐसा रियलाइज होगा? क्योंकि ग्लूकोज में फंक्शनल ग्रुप क्या था बच्चों, याद करो, ग्लूकोज में फंक्शनल ग्रुप क्या था?
अल्डिहाइड था। और ग्लूकोज के जो रिएक्शंस हमने बायोमोलिक्यूल्स में पढ़े थे वही रिएक्शंस यहां पर रिपीट होने वाले हैं। I hope you realise that, क्योंकि ऑब्वियसली अल्डिहाइड ग्रुप के ही वो रिएक्शंस थे, राइट। पहला रिएक्शन हम देख रहे हैं addition of HCN, that is hydrogen cyanide, right. Hydrogen cyanide, hydrogen cyanide के बारे में एक छोटी सी चीज नोट कर लेना, ठीक है। हाइड्रोजन साइनाइड का ऑल्सो दूसरा नाम क्या है? ऑल्सो कॉल्ड फॉर्मोनाइट्राइल। ये भी मैं आप लोगों को बहुत बेसिक्स में नॉमन, नॉमेनक्लेचर में बता चुका हूं, बट फिर भी लिख लो। इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, दूसरा नाम क्या बोल सकते हैं इसका? फॉर्मोनाइट्राइल बोल सकते हैं। आईयूपीएसी हो जाएगा मीथेन नाइट्राइल, क्योंकि एक ही कार्बन है ना, सिंगल कार्बन की चेन है, तो मीथेन नाइट्राइल, ठीक है ना। फॉर्मोनाइट्राइल यूनिक है बिकॉज फॉर्मेल्डिहाइड कॉमन नॉमेनक्लेचर से आता है, नाइट्राइल आईयूपीएसी से आता है, ओके। खैर, तो आपके पास अल्डिहाइड है, आपने उसको HCN किया। हमेशा एसिडिक या बेसिक दोनों भी मीडियम हो सकते हैं। एडिशन रिएक्शन के लिए टेंशन नहीं है। अच्छी बात यह है that this can take place in either acidic और बेसिक मीडियम बोथ। तो HCN का जब एडिशन होता है, पहली बात तो एसिडिक या बेसिक मीडियम दोनों चलेगा। तो हो क्या रहा है, ध्यान से देखो कि आपका जो अटैकिंग रिएजेंट है, देखो HCN क्या है, ये एसिडिक हाइड्रोजन दे रहा है। HCN क्या कर रहा है बच्चों, ये एसिडिक हाइड्रोजन दे रहा है। And the reaction is so, it's so bloody simple, ठीक है। क्या है रिएक्शन देखो, पाई बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू H और CN को जोड़ो, बस इतना रिएक्शन है। ध्यान से देख लो, एडिशन करना है ना, कोई बाय प्रोडक्ट होगा क्या एडिशन में बच्चा पार्टी? एडिशन में कोई बाय प्रोडक्ट होता है? नहीं। हमने मार्कोनिकोव ये वो इतने सारे एडिशन कर लिए, कभी बाय प्रोडक्ट ही नहीं लिखा। क्या करना है, सिंपल, पाई बॉन्ड को ब्रेक करेंगे और क्या करेंगे, ओ एक साइड एच लगाएंगे, एक साइड साइनाइड लगाएंगे, खत्म। क्या बना ये, ये जो प्रोडक्ट बना इसका नाम है साइनोहाइड्रिन। क्यों? क्योंकि इसमें साइनो ग्रुप है और हाइड्रोक्सी ग्रुप है। कौन सा ग्रुप है बच्चों? साइनो और हाइड्रोक्सी, तो यानी कि साइनोहाइड्रिन बन गया। इजी, बोलो हाँ या ना, सिंपल। अब मैंने एग्जाम्पल बहुत सारे लिख दिए अलग अलग, ताकि आपको समझ में आ जाए। एक बार, दो बार, तीन बार रिपीट करोगे तो एग्जाम्पल समझ में आएंगे। एसिटाल्डिहाइड के साथ क्या बना? एसिटाल्डिहाइड साइनोहाइड्रिन। फॉर्मेल्डिहाइड के साथ क्या बना? फॉर्मेल्डिहाइड साइनोहाइड्रिन। क्या आप लोग एसीटोन के साथ लिख पाएंगे? सेम टू सेम, यस और नो? क्या बनेगा बच्चों? यहां पर H और CN, क्या मैं बोल सकता हूं एसीटोन साइनोहाइड्रिन बनेगा? बोलो हाँ या ना।
यस, अगर यही मैं ग्लूकोज के साथ लिखता तो ग्लूकोज का साइनोहाइड्रिन बनता, और यही हमने बायोमोलिक्यूल्स में देखा है। क्या ये बात याद आ रही है? अगर आप ग्लूकोज के साथ यही रिएक्शन कर लेते तो ग्लूकोज का ही साइनोहाइड्रिन बन जाता। कोई रॉकेट साइंस होता उसमें नहीं, कि ग्लूकोज के पास जो अल्डिहाइड ग्रुप था उसको आपने क्या किया, उसका पाई बॉन्ड ब्रेक करके साइनाइड और OH लगा दिया, खत्म। इजी, एकदम सिंपल। बोलो हाँ या ना? यस, एडिशन का पहला रिएक्शन डन एंड डस्टेड, आसान। ओके, सेकंड वाला addition of NaHSO3। What is NaHSO3? Sodium bisulphite. ये जब हाइड्रोजन बीच में आता है इसको क्या बोलते हो आप? बाई, है ना? SO3 sulphite, sodium bisulphite. क्या नाम क्या है इसका? Sodium bisulphite. अब ध्यान से जरा एक चीज देखना, इसमें बच्चे गलती कहां करते हैं, आप लोग भी गलती पहली बार में शायद कुछ लोग कर देंगे, ध्यान से देखना। जब आप SO3, Na और H ऐसे देखोगे, ठीक है, तो आप इसको पहली बात तो इस सॉल्ट को इस तरह से देखते हो बच्चों, इस सॉल्ट को आप लिखते मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में ऐसे लिखते हो, यस और नो, है कि नहीं? और आप हमेशा ये अज्यूम करोगे कि सोडियम जो है ये पॉजिटिव होगा और बाकी पार्ट नेगेटिव होगा। कितने लोग ऐसा सोच रहे हैं? कुछ लोग सोच रहे होंगे, है कि नहीं? क्या ये बात समझ में आ रही है बच्चा पार्टी? यस। बट यहां पर आप देखो जरा ध्यान से कि मेरे को हमेशा एडिशन रिएक्शन की जब मैं बात कर रहा हूं तो जब ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का या तो पाई इलेक्ट्रॉन्स या तो उसका लोन पेयर लेने कौन लेगा? H प्लस लेगा, राइट? तो H प्लस को आपको पॉजिटिव लेना है, किसको लेना है? H प्लस। तो यहां पे अटैकिंग रिएजेंट कौन है? आप अटैकिंग स्पीशीज कौन है आपका? ऑक्सीजन को अटैक करने वाली स्पीशीज मैंने एरो से दिखाई हुई है, कौन है? H प्लस है। वो जाके वहां पे अटैक करेगा तो पाई इलेक्ट्रॉन्स उसके जो है वो ले लेगा, तो क्या होगा, ये पाई बॉन्ड जब ब्रेक हो जाएगा तो इधर H और इधर SO3Na ऐसे ऐड हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आई? बोलो हाँ या ना। And the name is very simple. देखो इसके जो नाम है ना एडिशन प्रोडक्ट्स के, वो सबसे इजी नाम है, सबसे इजी नाम है। एसिटाल्डिहाइड से शुरू किया था तो एसिटाल्डिहाइड का ही, एसिटाल्डिहाइड से शुरू किया था तो एसिटाल्डिहाइड का ही सोडियम बाइसल्फाइट, एसिटाल्डिहाइड का ही सोडियम बाइसल्फाइट अडक्ट, अडक्ट समझते हो? एडिशन प्रोडक्ट, इसका अडक्ट, एडिशन प्रोडक्ट, अड और अक्ट, अडक्ट मतलब कि एडिशन प्रोडक्ट। समझ में आई बात? तो एसिटाल्डिहाइड का सोडियम बाइसल्फाइट का एडिशन प्रोडक्ट इज अडक्ट। समझ में आया? बोलो हाँ या ना।
Yes, that is the name, that is the name of the compound, easy. चलो बेंजाल्डिहाइड का लिखो, बेंजाल्डिहाइड का क्या लिखोगे आप खुद देख लो बच्चों। H plus और SO3Na पूरा का पूरा माइनस, H प्लस उधर जाएगा, SO3 माइनस उधर जाएगा, SO3Na उधर जाएगा, क्या बन जाएगा? Benzaldehyde sodium bisulphite adduct. Yes और no? So far everybody clear on this? Yes बच्चा लोग, कोई टेंशन नहीं, एकदम इजी सिंपल। एडिशन रिएक्शंस तो ऐसे मक्खन, ऐसे दो दो सेकंड में फट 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 निकलेंगे आपके। अगला वाला थोड़ा सा ट्रिकी है, बट ये ट्रिकी पार्ट भी मैं आपको एक्चुअली बायोमोलिक्यूल्स में सिखा चुका हूं। ये समझ लेना, बायोमोलिक्यूल्स और अच्छे से समझ में आएगा। याद करना, बायोमोलिक्यूल्स में जब आप ग्लूकोज को वर्टिकल फॉर्म में लिखते थे ऐसे, तो उसको हम लोगों ने कौन सा प्रोजेक्शन बोला था? उसको हमने बोला था फिशर प्रोजेक्शन। और जब हम लोग उसको, मतलब ओपन चेन फॉर्म, और जब हम लोग उसको साइक्लिक फॉर्म में लिखते थे तो उसको हम लोगों ने क्या बोला था? हैवर्थ प्रोजेक्शन। क्या ये बात मैंने आपको बताई थी कि फिशर से हैवर्थ में कन्वर्ट करने के लिए अल्डिहाइड ग्रुप जो है वो अल्कोहल के ग्रुप के साथ में रिएक्ट करता है? क्या ये बात हमने डिस्कस की थी, राइट? अब ये रिएक्शन आपको यहां देखने मिलेगा कि अल्डिहाइड ग्रुप जो है वो अल्कोहल ग्रुप के साथ कैसे रिएक्ट कर रहा है, है ना? ये आपको यहां पर बहुत ही ब्यूटीफुली देखने मिलेगा और सीखने मिलेगा। अगेन रिमेंबर, एडिशन रिएक्शन हो रहा है तो अटैक कौन करने वाला है? H प्लस करने वाला है। बोलो हाँ या ना? आप बोलोगे हाँ। ये तो आप बोलोगे सर ये तो रेपिटेटिव हो गया, हमको समझ में आ गया यार, कैसे? देखो ये रहा तुम्हारा आर ग्रुप, ये क्या रहा तुम्हारा आर, मतलब मिथाइल ग्रुप है यहाँ पे। अगर मैं ऐसे लिख देता एच ओ आर तो आप समझ जाते ये अल्कोहल है। अल्कोहल में ये H प्लस है और ये पूरा का पूरा क्या है? माइनस है। H प्लस जाके कार्बोनिल के ऑक्सीजन को अटैक करेगा। क्या मैं इन शब्दों में बोल सकता हूं? क्या मेरी भाषा आप लोगों को समझ में आ रही है? जो लैंग्वेज मैं यूज कर रहा हूं, टेक्निकल लैंग्वेज में क्या बोलूंगा? The proton from the alcohol is going to attack the oxygen of the carbonyl. Yes और नो? बढ़िया, एकदम बढ़िया, बहुत सही, सबको समझ में आया। तो जैसे ही ये H प्लस वहां जाएगा तो बचा क्या? यहां पर OCH3 बचा। क्या बचा यहां पे? OCH3। तो ये रहा देखो OCH3। तो पहले स्टेप में तो इजी है, क्या करोगे आप? बोलोगे कि सर हम लोग यहाँ पे पाई बॉन्ड को ब्रेक करेंगे, इसको H और इसको OCH3 देंगे। क्या ये बात से आप अग्री कर रहे हो, है ना? और आपको रियलाइज हुआ कि अच्छा ये फॉर्मेल्डिहाइड के साथ में यहां पर O H, O, sorry, O H और यहां पर OCH3 ऐसा लगा दिया हमने। ये जो पहले स्टेप में हमने लगाया इसको हम बोलते हैं हेमी एसिटाल। ये वर्ड मैंने कहां सिखाया आपको? क्या मैंने बोला था कि फिशर से हैवर्थ में जाने के लिए aldehyde group is now converted into hemi acetal group? Yes और नो?
याद आ रहा है बच्चों? और यहाँ पर आप हेमी एसिटाइल ग्रुप पे एक नजर डालना जरा, क्या है? सी ओ सी है ना, सी ओ सी है ना। तो हैवर्थ में अपन ऐसा बनाते थे, सी ओ सी, याद आया? हाँ ये है वो, बस वहाँ पे डिफरेंस है, वहाँ पे साइक्लिक फॉर्म कर दिया था, है कि नहीं? यहाँ पे भी साइक्लिक बनाना सिखाऊँगा अभी। जा रहा भेजे में सबके, अब जाके वापस जरा बायोमोलिक्यूल का लेक्चर देख लेना, अगर एक बार हेमी एसिटाल समझ गए ना तो बायोमोलिक्यूल वाले पार्ट में आई थिंक सेकंड लेक्चर है जिसमें मैंने आपको स्ट्रक्चर्स बनाना सिखाया था ग्लूकोज और फ्रुक्टोज का आफ्टर द क्लासिफिकेशन, और वहाँ पर उसके कन्वर्जन सिखाए थे, वो और अच्छे से समझ में आएगा और क्लैरिटी के साथ। कैसे कि H प्लस ने जाके इसको अटैक किया, ये बन गया। अच्छा ये एक मोल के साथ हुआ, सेम चीज जब सेकेंड टाइम होगी, दो मोल अल्कोहल हो गए अभी, सेकेंड टाइम होगी तो क्या होगा देखो, अब ये और एक मोल सेम अल्कोहल का आप लेके आए बच्चों, क्या ये बोल सकता हूं, और एक मोल सेम अल्कोहल का लेके आए, तो अब दो बार O C H three group हो गया। यस, दो बार क्या हो गया, O C H three group. इसको मैं क्या बोलता हूँ, एसिटाल। तो समझे, जब दो मोल यूज किया था तो एसिटाल बना था, तो इसलिए एक मोल यूज किया तो आधा एसिटाल ही बना था, इसीलिए इसको हेमी एसिटाल बोला था। बोलो हाँ या ना, बात समझ में आई एवरीबॉडी? अच्छा क्या मैं बोल सकता हूं कि हेमी एसिटाल में मेरे को ईथर जैसा कुछ दिख रहा है, सी ओ सी मतलब ईथर का ही कैरेक्टर दिख रहा है, ये भी बोल सकता था, यस और नो? तो जब दो मोल यूज किया तो एसिटाल बना था, तो एक मोल यूज किया तो हेमी यानी कि आधा ही रिएक्शन हुआ था तो हेमी एसिटाल बना था। ये बात क्लियर हो गई, बढ़िया एकदम, ठीक है। अब कीटोन ले लो, तो कीटोन के साथ क्या बनेगा भाई, कीटाल। जब एस, जब अल्डिहाइड के साथ एसिटाल बन रहा था तो कीटोन के साथ क्या बनने वाला है, कीटाल बनने वाला है। तो कीटाल जब फाइनल है तो फर्स्ट स्टेप में क्या बना, हेमी कीटाल बना। बोलो हाँ या ना बच्चा लोग। अब एग्जाम्पल देख लो, एसीटोन में उन्होंने आपको इथेनॉल डालने को बोला, क्या बोला, एसीटोन में एसीटोन प्लस अल्कोहल मतलब ketone plus alcohol. Same same reaction मैंने लॉजिक सेम यूज किया, H प्लस जाएगा यहाँ पे अटैक करेगा, देखो पाई बॉन्ड को तोड़ो आजू बाजू H और O C two H five को जोड़ो। क्या मैंने कुछ नया सिखाया क्या आपको? नहीं ना, सेम चीज बताई। ओके, क्या बना, एसीटोन का हेमी कीटाल फॉर्म बन गया। क्या बन गया बच्चा लोग, हेमी कीटाल। अब उसमें और एक मोल अल्कोहल डाल दिया, क्या डाल दिया, और एक मोल अल्कोहल डाल दिया, तो क्या बन गया, कीटाल बन गया। अब मैंने एक आपके लिए जनरल रिएक्शन लिखा है नीचे, यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे जनरल रिएक्शन। जनरल रिएक्शन क्यों लिखा है, ध्यान से देखना जरा। क्या मैं बोल सकता हूँ कि कार्बोनिल ही मेरा इंपॉर्टेंट पार्ट है इस रिएक्शन में? क्या ये बात से आप एग्री करते हो बच्चों?
यस, कार्बोनिल ही मेरा इंपॉर्टेंट पार्ट है। अच्छा, यहां पर आर और एच होता तो ये अल्डिहाइड हो जाता, यहां पर आर और आर होता तो ये कीटोन हो जाता। क्या ये बात से भी आप एग्री कर रहे हैं? यस। तो बाकी तो मुझे फर्क नहीं पड़ता, आर और आर है जो भी है, बट रिएक्शन कहां हो रहा है? रिएक्शन कार्बोनिल ग्रुप पे हो रहा है। तो पहले वाले में एक एल्कोक्सी है, दूसरे वाले में दो एल्कोक्सी है। जब दोनों एल्कोक्सी है तो एसिटाल बन गया या कीटाल बन गया, एक ही था तो हेमी एसिटाल या हेमी कीटाल। बोलो हाँ या ना? एमसीक्यू में कैसे पूछेगा भाई, एक मोल अल्कोहल के साथ रिएक्ट किया या दो मोल के अल्कोहल के साथ रिएक्ट किया, ऐसा वो पूछेगा। बात समझ में आ गई? I hope so. एक मोल अल्कोहल या दो मोल अल्कोहल की वो बात करेगा। जब दो मोल अल्कोहल हुए मतलब कि रिएक्शन कंप्लीट हुआ है, एक ही मोल अल्कोहल एक ही OH ग्रुप के साथ रिएक्ट किया तो आधा ही हुआ रिएक्शन, यानी कि हेमी हाफ हुआ है। बात क्रिस्टल क्लियर सबके भेजे में, किसी को कोई डाउट है तो अभी पूछ लो प्लीज। यस बच्चों, हमने ये देखा कि दो मोल की पॉसिबिलिटी थी, तो हमारे दिमाग में तुरंत एक और चीज आनी चाहिए कि अगर मैं मोनोहाइड्रिक यानी कि एक OH ग्रुप वाला अल्कोहल यूज कर रहा हूं, मोनोहाइड्रिक वाला, तो उसका दो मोल यूज कर सकता हूं। करेक्ट है बच्चों? लेकिन अगर मैं डायऑल यानी कि डायोल, उसको कॉमन नेम में क्या बोलते हो डायोल को? ग्लाइकॉल। मैं ग्लाइकॉल जब यूज करूंगा तो एक मोल में मेरा काम हो जाएगा। बोलो हाँ या ना? सिंगल OH है तो दो मोल लगेगा, दो OH है तो एक मोल में ही काम हो जाएगा। क्या ये बात एकदम लॉजिकल साउंड कर रही है? यस बच्चों। तो यहां पे मैंने उसका भी एग्जांपल दे दिया आपको कि कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि कीटोन में मैं ग्लाइकॉल यूज कर लूं यानी कि डायोल यूज कर लूं, तो उसमें मेरे को साइक्लिक फॉर्म बनाने में आसानी हो जाएगी। क्या बन जाएगा? साइक्लिक कीटाल बन जाएगा। क्या बन जाएगा बच्चों? साइक्लिक कीटाल। और ये रिएक्शन को दो स्टेप लगेंगे कि single step? Single step obviously, है नहीं, है कि नहीं? तो आपके पास ये रहा कार्बोनिल का जो ऑक्सीजन है वो, और इन दोनों के हाइड्रोजन वाटर मॉलिक्यूल निकाल देगा, और क्या होगा, यहां से ऑक्सीजन के साथ, इस ऑक्सीजन के साथ में बॉन्ड बन जाएगा, तो ये बन गया साइक्लिक कीटाल, एसीटोन का साइक्लिक कीटाल बन गया। क्या ये बात समझ में आई? यस। इसके लिए ये वाला एग्जांपल ट्राई करो। समझो तुम्हारे पास C two H five C double bond O C two H five है, ये पेंटान थ्री ओन है बच्चों। क्या है? पेंटान थ्री ओन। मैं बोलता हूं इसका रिएक्शन करो किसके साथ? इथिलीन ग्लाइकोल के साथ। किसके साथ करने को बोल रहा हूं?
इथिलीन ग्लाइकॉल। तो पहले तो ये समझो इथिलीन ग्लाइकॉल क्या है, यही नहीं पता तो गड़बड़ है। क्या है इथिलीन ग्लाइकॉल? दोनों पे OH है और दो कार्बन है, है कि नहीं? इस तरह से समझ रहे हो बच्चों? अब इजी हो गया, अब इजी हो गया। क्या करना है? पानी खत्म। क्या बनेगा? C two H five C. अब इस कार्बन को कौन जोड़ेंगे? O C H two, O C H two, और ये दो कार्बन तो पहले से ही कनेक्टेड थे ना, तो क्या ये पूरा साइक्लिक क्लोज स्ट्रक्चर बना कि नहीं बना? समझे बात को? ये पूरा स्ट्रक्चर एक क्लोज स्ट्रक्चर बन गया बच्चा लोग। Yes, that is why it is called cyclic ketal. क्या बना? साइक्लिक कीटाल बना। अगर ये नहीं होता तो यहां पे ऐसा होता C H three, C H three, इसके पहले एग्जांपल बनाया था ऐसा वाला, है ना? तो ये असाइक्लिक होता ना, ये तो ओपन चेन है ना। और क्या किया मैंने यहां पर, अगर ओरिजिनली ये दोनों कार्बन को जोड़ा हुआ था तो क्या बन जाता? साइक्लिक फॉर्म बन जाता। क्या ये बात भेजे में गई सबके? यस। तो अब आप ऐसे एग्जांपल्स भी सॉल्व कर पाएंगे जहां पर ग्लाइकॉल यानी कि डायोल दिया रहेगा और finally क्या बनने वाला है? Cyclic form of the product बनने वाला है। तो यहां पर मैंने प्रोपिलीन ग्लाइकॉल का एग्जांपल लिया है, ऑलरेडी हमने इथिलीन ग्लाइकॉल का भी एग्जांपल साथ में देख लिया। ओके, एडिशन में तीन हो गए हमारे, मजाक मजाक में तीन कंप्लीट हो गए। पहले HCN का एडिशन देखा, फिर सोडियम बाइसल्फाइड का एडिशन देखा, फिर अल्कोहल का एडिशन देख लिया, हेमी एसिटाल, हेमी कीटाल या फिर एसिटाल और कीटाल, एक मोल और दो मोल ऐसा रिस्पेक्टिवली। अगला है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ये अल्कोहल में बहुत डिटेल में अच्छे से कर चुके हो। क्या है? Formaldehyde plus Grignard gives primary alcohol, any other aldehyde plus Grignard gives secondary alcohol, ketone plus Grignard gives tertiary alcohol. ये पूरा रटा हुआ है सब बच्चों को अच्छे से। अगर इसका मैकेनिज्म आपको जानना है तो वो भी मैंने पहले बताया हुआ है, ठीक है। फिर भी अगर रिकैप करना है, रिवाइज करना है तो छोटे से इसमें शॉर्ट में मैकेनिज्म को समझ लेते हैं। जैसे अगर मैं बोलूं कि मेरे पास एसिटाल्डिहाइड है, समझो क्या है मेरे पास, एसिटाल्डिहाइड है, उसमें मेरे को क्या ऐड करना है, ग्रिग्नार्ड ऐड करना है, समझो, ठीक है, उसमें मेरे को ग्रिग्नार्ड ऐड करना है। मैं हमेशा आपको क्या सिखाता हूं कि पहले पाई बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू Mg और कार्बन को कार्बन से जोड़ो, यानी कि सी टू एच फाइव, ये बनेगा। यस बच्चों, है कि नहीं? और फिर बाद में क्या करना है, सेकंड स्टेप में ऑलवेज हाइड्रोलिसिस, यानी कि यहाँ पे क्या बनेगा, H बन जाएगा। यस, ये किस टाइप का अल्कोहल बन गया, प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्शरी? सेकेंडरी। तो हेंस प्रूव हुआ क्या कि ये वाला एल्डिहाइड था, other aldehyde other than formaldehyde, और ये ग्रिग्नार्ड था, बन गया। अच्छा, इसकी मैंने आपको ट्रिक बताई है, सब बच्चों को ट्रिक याद है इसकी? मैंने ट्रिक क्या बताई थी कि सिर्फ आप नंबर, ट्रिक भी लिख दो इसके लिए, रिमेंबर द ट्रिक कि आप सिर्फ कार्बन का क्या या, या, याद कर लोगे, काउंट कर लोगे, just count the, yes, just count the number of carbon atoms, तो आपको आंसर आ जाएगा। Just to again give you an example of how to apply the trick also, that also I'll tell you. Hmm? कि समझो मैं आपको बोलूं कि मेरे पास C H three M G B R है, ये मेरे पास ग्रिग्नार्ड है, C H three M G X है, सॉरी, ठीक है, ये मेरे पास ग्रिग्नार्ड है, और मेरे पास है C two H five C O C H three, ये कीटोन है। तो पहले तो मेरे दिमाग में ये क्लैरिटी कि टर्शरी अल्कोहल ही बनने वाला है। अब कितने कार्बन का टर्शरी अल्कोहल बनने वाला है, इसके पास कितने, एक दो तीन चार, और इसके पास एक, पाँच कार्बन का टर्शरी अल्कोहल बनने वाला है। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो ये C O H, C H three और सी एच थ्री, ये बन गया पाँच कार्बन का टर्शरी अल्कोहल। सिंपल, देख लो, टर्ट पेंटाइल अल्कोहल बन गया। मतलब इससे ज्यादा इजी नहीं हो सकता, ये ट्रिक इतनी इजी है, आपको पाँच सेकंड में आंसर आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आई? बोलो हाँ या ना। यस, सिंपल। चलो, so that was your addition of Grignard, ठीक है। अल्डिहाइड या कीटोन लिया, उसमें ग्रिग्नार्ड ऐड करना है, कैसे ऐड करना है और उसकी ट्रिक क्या लगानी है, समझ में आ गया। नेक्स्ट है हमारा, uh, addition of ammonia and its derivatives. अब ये भी रिएक्शंस एक्चुअली हमने बायोमोलिक्यूल्स में इसके बहुत सारे टाइप्स को हमने अप्लाई कर करके देखा हुआ है, छोटे-छोटे ऐसे वहाँ पे आए हैं रेफरेंसेस, बट मैंने कहा था कि इसको अपन यहाँ पर डिटेल में करने वाले, किसमें, अल्डिहाइड कीटोन चैप्टर में, ठीक है ना। जरा इसके बारे में थोड़ी डिटेल में बात करते हैं। अमोनिया का एडिशन जब आप कर रहे हो, क्या कर रहे हो आप, डायरेक्टली अमोनिया का एडिशन कर रहे हो या फिर अमोनिया के डेरिवेटिव्स का एडिशन कर रहे हो। किसका एडिशन कर रहे हो बच्चों? अमोनिया के डेरिवेटिव्स का एडिशन कर रहे हो। तो यहाँ पर मैकेनिज्म थोड़ा सा बदल जाता है। अभी तक हमारा मैकेनिज्म फिक्स था कि भाई वो प्रोटॉन आके अटैक करता है कार्बोनिल के ऑक्सीजन को, ये मैकेनिज्म फिक्स था ना, H प्लस जाके अटैक करता है हर एक में, वही था। यहाँ पर क्या हो रहा है ध्यान से देखना जरा, यहाँ पर सीधा सीधा मैं वाटर मॉलिक्यूल का रिमूवल कर रहा हूँ।
मतलब यहां पर यह नहीं बोल रहा हूं मैं कि अच्छा इसका H जाके इसको अटैक करेगा, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि पाई बॉन्ड ब्रेक करके OH बनाओ, ऐसा नहीं बोल रहा हूं। यहां पर एक्चुअली वाटर मॉलिक्यूल का सीधा रिमूवल कर रहे हैं। तो ये थोड़ा सा मिसलीडिंग है, इसलिए क्लैरिफाई करना बहुत जरूरी है। मिसलीडिंग क्यों है? नाम है एडिशन, नाम क्या है? एडिशन, लेकिन क्या हो रहा है? बाय प्रोडक्ट में पानी निकल रहा है। बोलो हाँ या ना, बात समझ में आ रही है, है ना? तो एडिशन इसलिए नाम दिया है कि भाई आपने एल्डिहाइड या कीटोन लिया और उसमें अमोनिया के कुछ डेरिवेटिव्स को आप ऐड करने की कोशिश कर रहे हो, ऐसा वहां से उन्होंने नाम लिया। बट जो मैकेनिज्म है उसको थोड़ा सा समझने की जरूरत है। हम्म? तो एकदम बेसिक से जाता है, एकदम बेसिक। यहाँ पे थोड़ी सी टेक्स्ट बुक की हेल्प भी लगेगी, मैं बताऊंगा कहाँ पे क्या क्या रेफरेंस है। अगेन NCERT में भी जो भी पॉइंट्स है वो सारे के सारे इंक्लूडेड यहाँ पे हैं, हम सारे पॉइंट्स कवर कर रहे हैं, उसकी आप चिंता नहीं करो। देखो, और चाहिए तो जाके NCERT खोल के कंफर्म भी कर सकते हो, आई डोंट माइंड। हाँ देखो फंडा क्या है, आपके पास है अमोनिया, आपके पास क्या है बच्चों? अमोनिया। तो अमोनिया को मैं ऐसे लिख दूं एच एन एच टू, ऐसे लिख दूं, ये एक तरीका है। या मैं एच टू एन एच ऐसा भी लिख सकता हूं, ये भी एक तरीका है, है ना। तो instead of writing ammonia as H three N, I had ways of writing it, right, है ना। तो जरा पहले ये समझते हैं कि कहां पे क्या फंडे क्या हो रहे हैं, इसके फंडे क्या है। तो पहले तो ये समझना है कि भाई अमोनिया में से आपने हाइड्रोजन को रिप्लेस किया, अमोनिया में से आपने क्या किया, हाइड्रोजन को रिप्लेस किया और अलग-अलग उसके आपने डेरिवेटिव्स बनाए। क्या क्या बनाए डेरिवेटिव्स? जैसे अमाइंस चैप्टर में तो हम घुस घुस के पढ़ चुके हैं कि अमोनिया के क्या क्या डेरिवेटिव्स आप बना सकते हो ना। अमाइन मतलब कि हाइड्रोजन हटा के एक, एक एल्काइल ग्रुप लगाओ, दो लगाओ, तीन लगाओ, चार लगाओ, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट तक, डायजोनियम सॉल्ट तक, कुछ भी बना सकते थे, करेक्ट है ना। यहां पर थोड़े अलग वेरिएशंस है, बात को समझो आप बच्चों। मैंने अमोनिया का एक हाइड्रोजन हटा के यहां पे क्या लगाया बताओ, क्या लगाया है? OH ग्रुप। अच्छा, यहां पर मैंने अमोनिया का दूसरा हाइड्रोजन हटा के क्या लगाया है, वही एक हाइड्रोजन हटा के क्या लगाया है, NH2 ग्रुप लगाया है, अमाइनो ग्रुप लगाया है। यहां पर मैंने अमोनिया का एक हाइड्रोजन हटा के क्या ग्रुप लगाया है, फिनाइल अमाइन ग्रुप लगाया है, फिनाइल विद अमाइन, समझ रहे हो। ये ओरिजिनली अमोनिया था, इसका हाइड्रोजन हटा के, तो मैं ऐसे तो कितने भी वेरिएशन बना सकता हूं। ये बात आपके दिमाग में जा रही है क्या? ये अप्रिशिएट कर पा रहे हो आप कि ऐसे तो मैं कुछ भी ग्रुप लगाते जाऊं और कुछ भी वेरिएशन बनाते जाऊं? यस, तो अमोनिया के तो कितने सारे डेरिवेटिव बन जाएँगे बच्चों, है ना। तो अपने सिलेबस का जो स्कोप है वो कहां, कौन से कंपाउंड्स की बात करता है और कौन से कौन से कंपाउंड्स के लिए लिमिटेड है। Let's try and understand that first. As I mentioned, this, for this you will need a small table that is given in your text book. इस टेबल को समझो, ठीक है। और ये टेबल के ऊपर मैंने क्या लिखा है, वी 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 इंपॉर्टेंट, मतलब वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है। <clears throat> इसको राइट हैंड प्रैक्टिस तो करना ही है, अदरवाइज आपको इसके डेरिवेटिव्स के नाम याद नहीं रहेंगे, थोड़े से यूनिक नाम है। चलो, पहला फंडा ये है कि आपने लिया अमोनिया और उसके हाइड्रोजन को रिप्लेस किया, तो मैं जनरल स्टेटमेंट आपको ये बोलूँगा कि अमोनिया के हाइड्रोजन को आपने जिस ग्रुप से रिप्लेस किया उसको मैं बोलूँगा Z। उसको मैं क्या बोलूँगा, Z, क्योंकि मैं X नहीं बोल सकता बिकॉज X का मतलब हैलोजन होता है, R नहीं बोल सकता मतलब उसका L मतलब अल्काइल होता है। तो उन्होंने सिर्फ एक नोटेशन के लिए ग्रुप ले लिया Z। क्या ये बात समझ में आई? क्यों बता रहा हूं, क्योंकि कई बार बच्चे आके पूछते हैं सर Z कौन सा है, जिंक है क्या? मैं थप्पड़ मारूँगा, Z जिंक नहीं होता, ठीक है। यहाँ पे Z क्या है, Z is just a symbol, समझ रहे हो, Z is just a symbol. अब वेरिएशन समझो, वेरिएशन समझो, Z की जगह कुछ भी आ सकता है, Z की जगह कुछ भी आ सकता है। अब वही कुछ भी में क्या क्या आ रहा है वो देखो जरा। तो पहले केस में Z की जगह पे OH आया, समझ में आई बात? पहले केस में Z की जगह पे मैंने क्या लिखा, OH, तो NH2OH बना। इसका नाम है हाइड्रोक्सिल अमाइन। नाम तो बड़ा ऑब्वियस है बच्चों, क्यों? हाइड्रोक्सिल मतलब OH, अमाइन मतलब NH2, बोलो हाँ या ना। तो पहले डेरिवेटिव्स को समझो। हाँ, दूसरे केस में Z की जगह आया NH2, समझे कि नहीं समझे? मैंने देखो अंडरलाइन किया ब्लू लाइन से, जो ब्लू लाइन से अंडरलाइन किया वो Z की जगह आया है, ठीक है बच्चा लोग। सो सेकंड केस में Z की जगह पे क्या है, NH2 है, ठीक है। NH2 NH2 बन गया। इस कंपाउंड का नाम क्या है, हाइड्राजीन है। क्या नाम है, हाइड्राजीन। याद है अजो, अजो मतलब N N, nitrogen nitrogen bond, azo याद है? अजीन नाम रिलेट कर पा रहे हो? अजी सुनते हो कि नहीं सुन रहे हो? अजी मतलब नाइट्रोजन नाइट्रोजन बॉन्ड है, समझे कि नहीं समझे बच्चों? यस, आई होप ये क्लियर हुआ। तीसरा, अब Z की जगह पे क्या है, NHC6H5 है। क्या है, NHC6H5, मतलब हाइड्राजीन ही था ना ओरिजिनली, ये जो था इसका और एक हाइड्रोजन हटाया और C6H5 लगाया। क्या ये अप्रिशिएट कर पा रहे हैं आप लोग? तो हाइड्राजीन में ही C6H5 लगा दिया, तो नाम क्या हो गया? इजी है ना अभी, फिनाइल हाइड्राजीन। समझ में आया? इजी।
एवरीबॉडी यस? अच्छा, अब ये लास्ट वाला बड़ा कॉम्प्लिकेटेड दिखता है, बच्चों को लगता है अरे सर ये तो क्या कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर, अरे क्या कॉम्प्लेक्स है, कुछ नहीं है। देखना ये NH2 था, इसमें तूने क्या लगाया, NH2 लगाया, तो ये हाइड्राजीन है। अब मैं बोलता हूँ ये हाइड्रोजन हटा और मैं बोलता हूँ एक बेंजीन रिंग लगा दे, तो ये क्या बन गया बच्चों, ये फिनाइल हाइड्राजीन बन गया। समझ रहे हो बात को, क्या बन गया, फिनाइल हाइड्राजीन। अब फिनाइल हाइड्राजीन में मैं बोलता हूँ इधर एक नाइट्रो ग्रुप लगा दे, तो क्या बन जाएगा, नाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन। समझे कि नहीं समझे? अच्छा इधर और एक NO2 ग्रुप लगा दो, अब क्या बन गया, डाई नाइट्रो फिनाइल हाइड्राजीन। समझे कि नहीं समझे? कहां कहां लगाया फिनॉल, सॉरी नाइट्रो कहां लगाया, सेकंड नंबर पे और फोर्थ नंबर पे। पूरा नाम बताओ, two four di nitro phenyl hydrazine. नाम देखो समझ में आया, इजी है, लंबा लगता है, बड़ा लगता है। टू फोर डी एन पी बोलो, टू फोर डी एन पी बोलोगे तो समझ जाएंगे कि किसकी बात कर रहे हो, टू फोर डाई नाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन की बात कर रहे हो। क्या ये भेजे में गया, बोलो हाँ या ना। आपको ये रियलाइज भी हुआ होगा बच्चों कि सर ये लोग तो घूम फिर के क्या कर रहे हैं कि नाइट्रोजन का जो एक हाइड्रोजन है उसको पहले तो NH2 से रिप्लेस किया, फिर उसके हाइड्रोजन को रिप्लेस कर रहे हैं, है ना, राइट। अब देखो यहां पर Z ग्रुप कौन सा है, N H C double bond O N H two group. यहां पे देखो Z ग्रुप कौन सा है, ये रहा Z group has been replaced और is basically what, N H C double bond O N H two group. और इस कंपाउंड का नाम है सेमी कार्बाजाइड। क्या नाम है? <clears throat> सेमी कार्बाजाइड। NH2 सब जगह पे कॉमन है, भूलना मत। ये वाला NH2, क्योंकि यही तुम्हारा मेन NH2 है, इसको भूलना मत, ये सब जगह कॉमन है और यही तुम्हारे लिए इसको आसान बना रहा है क्योंकि वो अपनी जगह से नहीं हिल रहा है। आप लोग नोटिस कर रहे हो वो NH2 अपनी जगह से नहीं हिला है अभी तक, है ना। और ये पूरा ग्रुप आपका Z ग्रुप है यहाँ पे। तो पहला एमसीक्यू क्वेश्चन तो सीधा सीधा यही बन जाता है कि वो आपको ये पूछेगा which is the Z group in semicarbazide, which is the Z group in two four D N P, which is the Z group in phenyl hydrazine. समझ में आ रही बात बच्चों? तो पहले टाइप का एमसीक्यू समझ में आ गया, NEET और जेई और सीईटी में जो आएगा, पहली बात। दूसरी चीज, आप अगर इसको लिख लिख कर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आपको याद नहीं रहेगा, बिकॉज ये सारे यूनिक नाम है, ये डिराइव नहीं कर पाओगे। हाइड्राजीन, हाइड्रोक्सिल अमाइन, ये सब यूनिक अलग-अलग नाम है, तो इनको डिराइव नहीं करना, इनको आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करके लर्न जरूर करना पड़ेगा बच्चों। आई होप ये क्लियर हो रहा है मैं जो बोल रहा हूं।
तो फिर से एक बार डेरिवेटिव्स को गो थ्रू करेंगे। पहला डेरिवेटिव क्या है? हाइड्रोक्सिल अमाइन। दूसरा क्या है? हाइड्राजीन। तीसरा है फिनाइल हाइड्राजीन। चौथा है सेमी कार्बाजाइड और पांचवा है two four di nitrophenyl hydrazine. Clarity, yes और नो? एवरीबॉडी। रिएक्शन क्या हर जगह अलग होने वाला है? रिएक्शन सब जगह सेम टू सेम होने वाला है, same to same, but product अलग मिलेंगे। क्यों भाई प्रोडक्ट अलग क्यों मिलेंगे, जरा यह समझने की बात है। चलो देखें प्रोडक्ट कैसे मिलने वाले हैं। मैंने यहाँ पे आपके लिए एक ब्लैंक पेज अलग से रखा है। यस, यहाँ पर मैं आपको थोड़े प्रोडक्ट्स वगैरह लिख के दिखाऊंगा, ठीक है। आप रैंडमली कोई भी उठा लो, जैसे पहला वाला उठा लो आप एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। मेरे पास है C H three C double bond O और एच। क्या मैं बोल सकता एसिटाल्डिहाइड है? अच्छा, क्या मैं ये भी बोल सकता हूं कि मुझे इससे तो कोई फर्क पड़ता ही नहीं है, मेरे को तो कार्बोनिल से मतलब है, मेरा रिएक्शन कहां हो रहा है, मेरा रिएक्शन सेंटर कहां है, कार्बोनिल पे है, यस और नो। यहां पे आर आर हो तो कीटोन है, आर और एच हो तो अल्डिहाइड है, मुझे क्या फर्क पड़ता है, तंबूरा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट। अब उसको इसको जितना कॉम्प्लेक्स बनाना है बनाने दो। एग्जाम में वो तुमको डराएगा, जेई के पेपर में डराएगा, कैसा, वो इधर बेंजीन रिंग लगाएगा, ठीक है, और इधर सी एच टू लगा देगा, इधर वो सी एच टू, फिर डबल बॉन्ड सी एच, और ऐसा कुछ कुछ भलते भलते अजीब अजीब स्ट्रक्चर लगाएगा। क्या तुमको उससे लेना देना है? तुमको कहां फोकस करना है? यहां। क्या ये बात समझ में आ रही है एवरीबॉडी? समझो बात। अच्छा, अब अगर वो बोलता है कि तुमको इसको रिएक्ट करना है किसके साथ में, इसका नाम क्या था याद करो, इसका नाम था हाइड्रोक्सिल अमाइन। तो क्या ये रिएक्शन बड़ा सिंपल है? रिएक्शन तो क्या है, ये निकाल देगा और यहां पे बना देगा C double bond N O H, और ये जो ग्रुप बना C double bond N O H, इस ग्रुप का नाम आपको याद रखना है, क्या नाम है, ऑक्साइम ग्रुप है। अब आपको याद आएगा, अच्छा हाँ सर हम लोगों ने बायोमोलिक्यूल्स में ग्लूकोज से ग्लूकोक्साइम बनाया था, याद आया? और ये उस बात का प्रूफ था कि ग्लूकोज में कार्बोनिल ग्रुप होता है। क्या ये बात समझ में आई एवरीबॉडी? क्या रिलेट कर पा रहे हो जो आपको ऑलरेडी पढ़ाया उससे, है ना? बढ़िया। सेम लॉजिक हाइड्राजीन के लिए, सबसे कॉम्प्लेक्स वाला उठा लो ना, टू फोर डी एन पी उठा लो। चलो समझो तुम्हारे पास एसीटोन है, कौन सा है? एसीटोन, ठीक है। अब इसमें तुमने क्या लगाना है, टू फोर डी एन पी लगाना है, मतलब ये H two N N, एन एच, ये फिर बेंजीन की रिंग है, उसके अंदर दो नाइट्रो ग्रुप है, ठीक है। क्या ये उतनी बड़ी रिंग विंग देख के मेरे को डरने की जरूरत है क्या? मेरा रिएक्शन कहां हो रहा है? ये खत्म। क्या करना है? सी और एन को डबल बॉन्ड से जोड़ देना है, बात खत्म हो गई। क्या ये बात समझ में आई? यस और नो एवरीबॉडी समझा बच्चा लोग? अच्छा, और जो सिंपल वाला फॉर्म था जैसे कि N H, N H two, N H two, क्या था इसका नाम? हाइड्राजीन था। इसका नाम क्या था? हाइड्राजीन नाम था इसका। तो इसमें क्या हो रहा है कि जब वाटर मॉलिक्यूल निकल रहा है ना, तो जो बन रहा है वो है क्या? Double bond N, N H two. Hydrazine का बन गया हाइड्राजोन। Text book में देखो लिखा है ना, हाइड्राजीन का क्या बन गया? हाइड्राजीन का क्या बन गया बच्चों? हाइड्राजोन। तो मुझे लॉजिकली बताओ, फिनाइल हाइड्राजीन का क्या बनेगा? Phenyl hydrazone. Two four dinitrophenyl hydrazine का क्या बनेगा? Two four dinitrophenyl hydrazone. Semi carbazide का क्या बनेगा? सेमी कार्बाजोन। बस इजी, समझ में आ गई बात? बोलो हाँ या ना? यस बच्चों। अच्छा, तो यहां पर 271 में दो चीजें आपको मैं नोट करवाऊंगा, बस लास्ट दो चीजें यहां पे इस टेबल में नोट करनी है कि कौन से रिएजेंट से कौन सा प्रोडक्ट बना। हाइड्रोक्सिलामाइन से ऑक्साइम बना, अग्रीड। हाइड्राजीन से हाइड्राजोन बना, समझ में आया बात? बोलो हाँ या ना। फिनाइल हाइड्राजीन से क्या बना? फिनाइल हाइड्राजोन। सेमी कार्बाजाइड से क्या बना? सेमी कार्बाजोन। और टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन से क्या बना? टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजोन। ये तो एक बात हो गई नोट करने जैसी, मतलब कि कौन सा रिएजेंट था और कौन सा प्रोडक्ट था उसके नाम आपने नोट कर लिए। और दूसरा आपने एक चीज नोट की जो मैंने पहले ही बता दी कि ये सबको मैं इमाइंस बोल दूंगा क्योंकि कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में डबल बॉन्ड है। क्या ये ऑलरेडी बताया? अनसैचुरेटेड वाला है कि नहीं, इमाइन का है। तो ये सारे एक्चुअली अमोनिया से डिराइव किए हुए और इमाइन की तरफ जाते हुए दिख रहे हैं क्योंकि कार्बन और नाइट्रोजन पे क्या है, डबल बॉन्ड है। क्रिस्टल क्लियर हो गई बात, एकदम मजा, मजेदार समझ में आया सबको। ये टेबल की इंपॉर्टेंस समझ में आई क्योंकि इसमें बहुत वेरिएशन घुमा घुमा के वो क्वेश्चन आपको पूछ सकता है बच्चों, ठीक है। और है बड़ा इजी, कुछ नहीं है। Z का आपको बस Z का आपको लॉजिक पकड़ लेना है कि Z यानी कि अमोनिया का हाइड्रोजन किससे रिप्लेस किया है, काफी आसान, बढ़िया। तो यहां पे एडिशन रिएक्शंस उड़ा दिया अपन ने, एडिशन के रिएक्शंस कौन से कौन से हो गए हमारे? चलो फिर से लेके चलता हूं आपको एडिशन रिएक्शंस पे। कहां गया? देखो ग्रिग्नार्ड ऐड कर लिया, अल्कोहल ऐड कर लिया। ग्रिग्नार्ड ऐड करके क्या बनाया था? तीन टाइप थे, है ना, फॉर्मेल्डिहाइड और फिर एनी अदर एल्डिहाइड और कीटोन वाला, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी अल्कोहल बना दिया था। फिर अल्कोहल ऐड किया तो hemi, hemi acetal, hemi ketal, acetal ketal. फिर सोडियम बाइसल्फाइट का एडक्ट सीधा एडिशन प्रोडक्ट। फिर साइनाइड से क्या बनाया था? साइनोहाइड्रिन। फिर अमोनिया एंड इट्स डेरिवेटिव से ऑक्साइम्स या हाइड्राजीन्स या हाइड्राजोन्स या फिर उनके डेरिवेटिव्स। क्लियर? पूरा डिटेल समझ में आया एडिशन रिएक्शन का? मैस नहीं करना है। अपन क्या कर रहे हैं, अपन इतना सब मेहनत करके क्यों लिखा है चार्ट फॉर्म में? अपन उसको स्ट्रक्चर दे रहे हैं कंस्ट्रक्टिव तरीके से। समझ में आ रहा है ना? रिवीजन भी चलते रहना चाहिए कि हाँ क्या पढ़ा, क्या समझ में आया। चलो अगला रिएक्शन नाइट्रेशन, मैंने लिखा है बट कराने की जरूरत नहीं, आई एम श्योर बिकॉज आप लोगों को आता है। क्या है नाइट्रेशन में बॉस? नाइट्रेशन हमारा ईएसआर है ना, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन है, यस हमको पता ही है, फिर भी मैंने लिखवा दिया, रिवाइज भी करा देता हूं। क्या लिखा है? ESR mechanism, electrophilic substitution reaction है बच्चों, यस और नो? या फिर मैं बोल सकता हूं इट इज, सॉरी, हाँ, या फिर ईएएस इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन। क्या करना था? आपके पास बेंजाल्डिहाइड है। अब ये नोट करने वाली बात है कि बेंजाल्डिहाइड यानी कि ये जो CHO ग्रुप है, अल्डिहाइड ग्रुप, ये ऑर्थो डायरेक्टर है, मेटा डायरेक्टर है कि पैरा डायरेक्टर है? मेटा है। क्यों? हजार बार बता चुका हूं कि उसके अंदर मल्टीपल बॉन्ड है। मतलब इससे आसान तरीके से तो आपको कोई नहीं बताएगा भाई। क्या C double bond O H है ना, तो ये मेटा डायरेक्टर है, तो नाइट्रो ग्रुप कहां लगेगा बॉस? कहां लगेगा? मेटा पोजीशन पे। मेटा नाइट्रो बेंजाल्डिहाइड, एक ही प्रोडक्ट, बात खत्म। बोलो हाँ या ना? सबको बात समझ में आई है? अल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन। अब मैं चाहता हूं कि आप सिर्फ अल्डोल को अकेले मत पढ़ो, आप अल्डोल और कैनिजारो को एक जोड़ी बना के हमेशा साथ में पढ़ो। क्यों, ये जरा समझते हैं। अल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन और कैनिजारो रिएक्शन ये एक्चुअली एक दूसरे से थोड़े रिलेटेड हैं इस सेंस में कि अल्फा हाइड्रोजन अगर प्रेजेंट होगा, ध्यान से सुनना बच्चों, क्या अल्फा हाइड्रोजन अगर प्रेजेंट होगा तो अल्डोल रिएक्शन होगा, अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं होगा तो कैनिजारो रिएक्शन होगा। पहले तो ये अपने दिमाग में बात एकदम से बिठा लो कि किसी अल्डिहाइड या कीटोन में अल्फा हाइड्रोजन है तो अल्डोल होगा, नहीं है तो कैनिजारो होगा। पहले ये बात क्लियर हुई सबको?
यस और नो? अल्फा हाइड्रोजन है तो अल्डोल, तो अल्फा है तो अल्डोल, ए ए याद रहेगा, अल्फा है तो अल्डोल, ये तो नहीं भूल सकते, इसमें तो गलती नहीं करोगे, है ना। और अल्फा नहीं है तो क्या होगा? कैनिजारो होगा। क्लियरली ये समझ में आया बच्चों? ओके। अब ये नाम जो है अल्डोल कहां से आया? तो अल्डोल, एक एक नाम को भी चीर फाड़ करके पढ़ो, क्या है? अल्डोल, अल्ड से आया अल्डिहाइड, ओल से आया अल्कोहल, यानी कि इसमें अल्डिहाइड भी दिखेगा और अल्कोहल भी दिखेगा। प्रोडक्ट में क्या आएगा? अल्डिहाइड भी आएगा और अल्कोहल भी आएगा। क्या ये बात क्लैरिटी के साथ समझी? नाम से ही बोलो हाँ या ना। तो कीटोन और अल्कोहल रहेगा तो कीटोल बोलू, अल्डोल, अल्डोल का भाई कीटोल है ना। ओके यस। अब सवाल यह है कि अगर अल्फा हाइड्रोजन इस रिएक्शन के लिए इतना जरूरी है तो अल्फा हाइड्रोजन होता क्या है? ये तो आप सब लोगों को आता है, मुझे मालूम है कि आपको पता है, बट फिर भी रिवाइज करो। First learn to identify alpha hydrogen. किसके पास अल्फा हाइड्रोजन है, किसके पास नहीं है, पहले ये आइडेंटिफाई करना सीखो, ठीक है ना। पहले ये आइडेंटिफाई करते हैं। अभी हमको उसने समझो एक ऐसा उठा के दे दिया, आ, कोई भी रैंडम Aldehydes उठा के दे दिए, रैंडम Aldehydes उठा, उसने उठा के, उठा के दे दिए, या रैंडम Ketones उठा के दे दिए मेरे को, चलो कोई भी रैंडम अल्डिहाइड कीटोन उठा के दे दिया और बोला कि पहले बताओ कि इसका अल्डोल होगा कि नहीं होगा। तो तुमको क्या ढूंढना है बच्चों, सबसे पहले बताओ क्या ढूंढना है कि उसके पास अल्फा हाइड्रोजन है कि नहीं है। अब अल्डोल की कैटेगरी में मैंने पहला एग्जांपल कौन सा लिखा है, C H three C H O, नाम क्या है? नाम है एसिटाल्डिहाइड। क्या इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है? तो पहले यह समझना है कि गिवन एल्डिहाइड में अल्फा हाइड्रोजन है कि नहीं है। तो भाई यहां पर ऑब्वियसली हमारे पास अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है। क्या है अल्फा हाइड्रोजन? अगर वो भी नहीं पता, अगर ट्वेल्थ में आ गए और अभी तक अल्फा हाइड्रोजन नहीं पता तो थोड़ी शर्म कर लो, चुल्लू भर पानी में मुंह धो लो और सीखो। जो फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा हुआ है वो अल्फा कार्बन, और उस पे जो हाइड्रोजन लगा हुआ है वो अल्फा हाइड्रोजन। तो यहां पर पहले वाले में मैंने तीन येलो में हाईलाइट किए, वो तीन अल्फा हाइड्रोजन दिख रहे हैं, यस और नो एवरीबॉडी? सेकेंड एग्जांपल कौन सा है तुम्हारा? प्रोपियोन एल्डिहाइड है, उसमें कितने अल्फा हाइड्रोजन दिख रहे हैं? दो, मतलब कि फंक्शनल ग्रुप के जस्ट बाजू वाला कार्बन, उसके ऊपर कितने हाइड्रोजन है ये देखने हैं। फिर तीसरा एग्जांपल मैंने ब्यूटराल्डिहाइड के लिया, उसके भी दो एग्जाम, दो ये हैं अल्फा हाइड्रोजन है। मैं एक और एग्जांपल लिखता हूं यहां पर कीटोन का, इसमें कितने अल्फा हाइड्रोजन है बताओ?
इसमें छह अल्फा हाइड्रोजन है, तीन इधर तीन इधर, मतलब इसकी तो एकदम बल्ले बल्ले, ये तो भर भर के अल्डोल कंडेंसेशन करेगा। अच्छा मैं अल्डोल वर्ड यूज करूँगा, तुम कीटोल के पीछे मत पड़ना, अल्डोल नाम है उसका, ठीक है, वो तो समझ गए ना कि कीटोन है तो कीटोल हो रहा है, ठीक है, वो, वो कीटोल के पीछे पीछे मत पड़ना फिर। हाँ, अ, एक और एग्जांपल ले लो, जैसे कि C H three C H two C double bond O और सी सिक्स एच फाइव, कितने अल्फा हाइड्रोजन है बच्चों? तो यहाँ पर दो अल्फा हाइड्रोजन है। अब मैंने ये सी सिक्स एच फाइव लिखा, कुछ बच्चे बोलेंगे क्या बोल रहे हैं, अरे घोचू बच्चों ये बेंजीन की रिंग है सी सिक्स एच फाइव, छह कार्बन नहीं है वो, तो आंसर आएगा टू, क्योंकि यहाँ पर बेंजीन रिंग पे कोई हाइड्रोजन बचा है क्या? पर सिंपल सिंपल दो अल्फा हाइड्रोजन है। तो पहले तो ये समझ लेना है कि हमको अल्फा हाइड्रोजन हमारी, हमको ये आइडेंटिफाई करने आता है कि नहीं आता है, ठीक है। अगर आपको अल्फा हाइड्रोजन आइडेंटिफाई करने नहीं आता तो आप अल्डोल और कैनिजारो में क्या तंबूरा लिखोगे? फिर उसकी, उसकी मैकेनिज्म की चिंता मत करो, छोड़ दो। फिर पहले ये तो आइडेंटिफाई करो कि अल्फा हाइड्रोजन है क्या, और ये तो सबको आना चाहिए, बहुत बेसिक चीज है, शायद दस हजार बार बता चुका हूँ, ठीक है। अब ये लास्ट चांस है आपका ये अल्फा हाइड्रोजन सीखने के लिए। टॉटोमेरिज्म में सिखाया है, नॉमेनक्लेचर में सिखाया है, बेसिक्स ऑफ ऑर्गेनिक में सिखाया है, अब आखिरी इसके बाद नहीं सीखने मिलेगा, ठीक है। तो हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि भाई सीख लो। तो अल्डोल में अल्फा हाइड्रोजन है तो अल्डोल करेगा, ओके। अल्फा हाइड्रोजन नहीं है तो कैनिजारो करेगा, जैसे कि फॉर्मेल्डिहाइड। इसमें बहुत बच्चे पहले ही आर्ग्यूमेंट लेके आ जाते हैं, सर ये है ना, ये क्या हाइड्रोजन है? अरे मेरे भाई, ये हाइड्रोजन डायरेक्टली फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा हुआ है, का, अल्फा कार्बन किधर है? नहीं है ना, फंक्शनल ग्रुप के बाजू में अल्फा कार्बन है नहीं है। जब अल्फा कार्बन ही नहीं तो अल्फा हाइड्रोजन कहाँ से आएगा? तो ये कैनिजारो में चला गया, मतलब फॉर्मेल्डिहाइड किसमें आ गया? कैनिजारो में आ गया। आया दिमाग में बच्चा पार्टी? यस। अगला एग्जांपल देखो, मैंने टर्ट ब्यूटाइल ग्रुप को एल्डिहाइड ग्रुप से लगा दिया। किससे लगा दिया? टर्ट ब्यूटाइल ग्रुप को एल्डिहाइड से। तो ये वाला कार्बन, ये वाला कार्बन तुम्हारा अल्फा है, ये जो रेड में मैंने मार्क किया ये तुम्हारा अल्फा है। क्या इस पे एक भी हाइड्रोजन दिख रहा है? नहीं। अच्छा, अगला वाला बड़ा इंटरेस्टिंग है, अगला वाला बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्यों? क्योंकि अगले वाले में एक अल्फा हाइड्रोजन है, अगले वाले में आइसोब्यूटर एल्डिहाइड में अगर आप इसका नाम देखो तो आइसोब्यूटर एल्डिहाइड, क्यों है आइसोब्यूटर एल्डिहाइड? एक दो तीन चार, चार कार्बन, कॉमन नेम ब्यूटर एल्डिहाइड, और सेकंड नंबर पे एक मिथाइल ग्रुप लगा है आइसोब्यूटर एल्डिहाइड। इजी, यस और नो? चार कार्बन का कॉमन नेम एल्डिहाइड का ब्यूटर एल्डिहाइड, पता है आपको। क्या इसमें एक अल्फा हाइड्रोजन है? क्या आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अल्डोल करेगा? लेकिन ये कैनिजारो करता है, ये एक्सेप्शन है।
ये यहाँ बुक में नहीं दिया हुआ है, पर मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ कि ध्यान में रख लेना ये, समझे कि नहीं समझे? ठीक है, मस्त रेड कलर का बॉक्स करके मैंने कैपिटल में लिख के दिया, ये क्या है? एक्सेप्शन है। ठीक है बच्चों, बेंजाल्डिहाइड में कहां है तुम्हारा फंक्शनल ग्रुप? ये रहा फंक्शनल ग्रुप, ये रहा अल्फा कार्बन, अल्फा कार्बन पे कोई हाइड्रोजन है नहीं, अल्फा कार्बन का हाइड्रोजन, अल्फा जो मेन जो कार्बन था उसका हाइड्रोजन हटा के ही तो वो सी एच ओ ग्रुप लगाया है, है कि नहीं? तो ऑब्वियसली इस पे अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, इसलिए इसको मैंने किस कैटेगरी में डाला? कैनिजारो। समझ में आया? अल्डोल कैनिजारो, पहले आइडेंटिफाई करना है, दोनों रिएक्शन एक साथ करा रहा हूँ, ध्यान से देखो, मजा आएगा, अच्छे से समझ में आएगा। अल्डोल और Cannizzaro, identify clarity, yes okay. ये ऐसा हो गया जैसे तुम स्कूल में बचपन में तुम क्रिकेट खेलते थे, तुम्हारी दो बिल्डिंग के बीच में, अपने ये बड़ा ट्रेंड है ना इंडिया में, क्या अपन मैच लगाते, मैच, सील मैच है ना, ये बिल्डिंग वाले वो बिल्डिंग वालों के साथ खेलेंगे, तो तुम लोग टीम बनाते हो कि मैं इसको अपनी टीम में लूँगा, इसको नहीं लूँगा, है ना। तो वैसे दो टीम बना दो Aldehydes और Ketones की, एक अल्डोल की टीम बन गई, एक कैनिजारो की टीम बन गई। समझ में आ रही बात? और क्राइटेरिया क्या रखा है तुमने सिलेक्शन का, कि जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन होगा वो अल्डोल की टीम में जाएगा, नहीं होगा वो कैनिजारो की टीम में जाएगा। आइसोब्यूटरल्डिहाइड की तुमको शक्ल पसंद नहीं, उसको तुमने कैनिजारो में डाल दिया, ठीक है। बोले हाँ तू आ सकता था अल्फा में, नहीं आना, नहीं रखना तेरे को, भाग ऐसे, ठीक है, उसको डाल दिया कैनिजारो। बात समझ में आई? बोलो हाँ याद, यस, बढ़िया। मैंने नीचे यहाँ पर राइटिंग में हैंड रिटन आपको points to remember about aldol ऐसे लिख के दिया हुआ है, और बहुत इंपॉर्टेंट ये सारे पॉइंट्स है डायरेक्ट। अगेन ये डायरेक्ट पॉइंट्स आपके एमसीक्यूज में भी और theory में दोनों में काम आएँगे, बट एमसीक्यूज में ज्यादा काम आएँगे, ठीक है, कॉन्सेप्ट के हिसाब से, ठीक है ना। Points to remember about aldol. सबसे पहला स्टेप, पहला लाइन देखो क्या है, अल्डोल क्या है, व्हाट इज अल्डोल। आप सोचोगे कि सर आप 15 मिनट से अल्डोल पे पका रहे हो, ठीक है, अल्डोल में अल्डिहाइड होता है, अल्कोहल होता है, अल्फा हाइड्रोजन होगा तो ये रिएक्शन करेगा, ठीक है, अल्डोल का रिएक्शन है क्या यही नहीं बताया। अब समझो, अल्डोल मतलब जो प्रोडक्ट है अल्डोल, उसका मतलब है बीटा हाइड्रोक्सी अल्डिहाइड और बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन। तो कोई पूछेगा कि अल्डोल क्या है तो क्या बोलोगे? सिंपल भाषा में क्या बोलोगे बच्चों? Aldol is beta hydroxy aldehyde और कीटोन, व्हाटएवर कीटोन। तो पहले तो ये समझ में आ गया। दूसरा है कि इस रिएक्शन का मैकेनिज्म क्या है, तो ब्यूटीफुल है, दो स्टेप मैकेनिज्म है। पहले स्टेप में न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हो रहा है। क्या हो रहा है पहले स्टेप में?
स्टेप नंबर वन है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, यानी कि न्यूक्लियोफाइल आके ऐड होने वाला है ऑब्वियसली। सेकेंड स्टेप है एलिमिनेशन। सेकेंड स्टेप क्या है? एलिमिनेशन। एलिमिनेशन मतलब वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा। अब आपको समझा, अच्छा कंडेंसेशन वर्ड क्यों है? कंडेंसेशन मतलब पानी का रिमूवल, यस और नो, इसलिए आपको समझा कि अच्छा एलिमिनेशन है इसलिए कंडेंसेशन बोला है। पहले एडिशन करना है फिर कंडेंसेशन करना है। और आपको ये इसकी ब्यूटी जो आप ऑब्जर्व, शायद आपने पैटर्न ऑब्जर्व नहीं किया होगा, देखो अल्डोल है, कैनिजारो है, अल्फा कार्बन की जरूरत है, एडिशन है, कंडेंसेशन है, एसी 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 एसी, ये पैटर्न आपको समझ में आ रहा है? कितनी, कितना अच्छा ब्यूटीफुल पैटर्न है, आपको याद अपने आप हो जाएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ इसको बहुत ही कॉन्सेंट्रेशन के साथ ढंग से सुन लो जो मैं बोल रहा हूं और समझ लो, आपको रट्टा नहीं मारना पड़ेगा। आपको ये पैटर्न समझ में आ रहा है बच्चों? यस और नो? ठीक है। और अल्डोल के साथ कैनिजारो भी, तो ये एसी वाला पैटर्न तो रिपीट हो ही रहा है। देखो तो पहले एडिशन हुआ, कौन सा वाला? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हुआ। दूसरे स्टेप में क्या होगा? एलिमिनेशन होगा। फाइनल प्रोडक्ट क्या बनेगा भाई? स्टेप टू के बाद जब फाइनल प्रोडक्ट बनेगा तो वो बनेगा अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड। थोड़ी कॉमन सेंस यूज करो, एलिमिनेशन के बाद अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट ही बनने वाला है, यस और नो? एलिमिनेशन से हम लोग एल्कीन बनाते थे डबल बॉन्ड वाला, तो अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट बनेगा बॉस। तो फाइनल प्रोडक्ट हमेशा क्या बनेगा? अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड अल्डिहाइड या कीटोन बनेगा बच्चों। आप बोलोगे ठीक है, ये बात भी सही है, मान ली। अल्डोल कंडेंसेशन दो तरीके का हो सकता है, सेल्फ अल्डोल या क्रॉस अल्डोल। कैसा हो सकता है? सेल्फ अल्डोल या क्रॉस अल्डोल। इसका मतलब, इसका मतलब कि एक ही मॉलिक्यूल अपने आप से रिएक्ट करेगा उसको सेल्फ बोलोगे, एक मॉलिक्यूल दूसरे के साथ रिएक्ट करेगा उसको क्रॉस बोलोगे। बात समझ में आ रही है? खुद के साथ करेगा तो सेल्फ, दूसरे के साथ करेगा तो क्रॉस। समझा? यस और नो? <clears throat> अब जैसे मैंने क्रिकेट का एग्जांपल लिया ना, टीम बनाने का, तो समझ जाओ कि आ, तुम लोग को मैच खेलना तो प्रैक्टिस मैच क्या करते हो, आपस में टीम बना बना के खेलते हो ना। तुम लोग दस प्लेयर हो तो पांच पांच की टीम बना के खेलते हो ना, वो तुम्हारा सेल्फ अल्डोल हो गया। क्रॉस मतलब सामने वाली टीम के साथ खेलोगे, सही है ना? ओके, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर है, ये टेक्स्ट बुक में लिखा हुआ नहीं है बट समझने की बात समझो, इंपॉर्टेंट है। Even if only one of the molecules has alpha hydrogen, मतलब दो में से दो मॉलिक्यूल दिए तुमको, दोनों में से किसी एक के पास भी अल्फा हाइड्रोजन रहेगा तो भी अल्डोल कंडेंसेशन होगा। दोनों के पास होना जरूरी नहीं है। बात समझ में आ रही है? ऐसी कोई कंपल्शन नहीं कि दोनों के पास होना चाहिए, दोनों में से एक के पास भी होगा तो चलेगा, अल्डोल होगा। अगर दोनों के पास नहीं है तो क्या होगा? कैनिजारो।
दो मॉलिक्यूल है, दोनों के पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, तो क्या होगा? कॉमन सेंस क्या होगा? कैनिजारो होगा ना। दोनों के पास अल्फा हाइड्रोजन है तो एल्डोल तो होना ही है। कंफ्यूजन कहां आता है? सर एक के पास एक के पास नहीं है, तो क्लियर कर दिया, कंफ्यूजन नहीं है। दोनों में से किसी एक के पास भी अल्फा हाइड्रोजन हुआ तो क्या बनेगा? अल्डोल प्रोडक्ट बनेगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? बढ़िया। एंड लास्ट, अल्डोल के लिए कंडीशन क्या है? एक ही कंडीशन है, डाइल्यूट बेस। क्या कंडीशन है? डाइल्यूट बेस, यानी कि 10% NaOH या KOH या Na2CO3 या BaOH twice, तुम दुनिया जहान का कोई भी डाइल्यूट बेस लेके आओ, हो जाएगा। क्या ये पॉइंट सारे समझ में आए? फिर से देख लो, एक बार गो थ्रू कर लो अल्डोल के क्या क्या पॉइंट्स हैं। अल्डोल का मतलब क्या है? अल्डोल का मतलब है बीटा हाइड्रोक्सी अल्डिहाइड। ये स्टेप वन का प्रोडक्ट है। स्टेप टू का प्रोडक्ट क्या है? अनसैचुरेटेड अल्डिहाइड या कीटोन। मैकेनिज्म क्या है? Nucleophilic addition in step one, elimination in step two. कैसे टाइप्स हैं? दो, सेल्फ और क्रॉस। अगर दोनों में से एक के पास भी अल्फा हाइड्रोजन होगा तो भी ये कंटिन्यू होगा। और बेस क्या, मतलब कि कंडीशन क्या है, बेस क्या रिक्वायर्ड है? टेन परसेंट बेस, यानी कि डाइल्यूट बेस की रिक्वायरमेंट है। क्या ये एकदम से क्रिस्टल क्लियर हुए सारे पॉइंट्स? कुछ डिफिकल्ट नहीं है, बहुत सिंप्लीफाई किए हुए हैं। अब एग्जाम्पल देखते जाओगे तो एकदम मजेदार तरीके से आपको एग्जाम्पल एक एक करके अच्छे से समझ में आएंगे। और ट्रस्ट मी, जो बच्चा ये सोच रहा है कि मेरे को ये देख के सर ने बता दिया, ट्रिक बता दी, याद हो गया, उसको ये एग्जाम में रुला देगा ये रिएक्शन। अगर आप इसको लिख लिख के घिस घिस के प्रैक्टिस नहीं करोगे, ये मैं आपको वार्निंग दे रहा हूं समझ लो, तो आपको अल्डोल देख के लास्ट दिन पे रोना आएगा, ये मैं आपको पक्का बोल सकता हूं, ठीक है ना। तो मैंने वार्निंग दे दी, मैं पूरा अच्छे से समझा भी दूंगा, ट्रिक भी बता दूंगा, सब कुछ बता दूंगा। प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आई कांट हेल्प यू, ठीक है। चलो एग्जाम्पल पहला उठाते हैं। तो टैकल कैसे करोगे, इसके क्वेश्चन कैसे आएंगे, इसको टैकल कैसे करोगे, जरा समझते हैं। पहला एग्जाम्पल क्या लिखा है बच्चों मैंने स्क्रीन पे देखो। पहला एग्जाम्पल क्या है? इथेनल प्लस इथेनल, मतलब एसिटाल्डिहाइड प्लस एसिटाल्डिहाइड, यस और नो, है ना। अभी एसिटाल्डिहाइड को देख के तुरंत आपको क्या क्लिक होना चाहिए, क्या इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है कि नहीं है? पहली बात तो अल्फा हाइड्रोजन है, तो ये अल्डोल करेगा कि नहीं करेगा? करेगा, पक्की बात है। तो एरो पे क्या लिखने का, टेन परसेंट एनएओएच, यानी कि डाइल्यूट बेस। अच्छा, तुमको एग्जाम में वो कैसे घुमाएगा, वो ये लिखेगा ही नहीं, तो तुमको कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि तुमने तो अल्फा हाइड्रोजन को आइडेंटिफाई कर लिया है, तुमको पता है ना। यस। अच्छा, मैं ये भी हटा दूं, तो कोई फर्क पड़ेगा? तुम अंडरस्टूड हो जाएगा ना तुम्हारे लिए अच्छा OH माइनस लिखा ना, मतलब बेस की बात कर रहा है। अब कुछ बच्चे बोलेंगे नहीं नहीं सर परसेंटेज नहीं लिखा, मेरे को कैसे समझेगा? अरे तेरे को ऐसे समझेगा क्योंकि अल्फा हाइड्रोजन वाला कंपाउंड दिया है, वो बोल रहा है। अब वो क्वेश्चन कैसा फ्रेम करेगा एग्जाम में समझना, write the reaction of acetaldehyde in dilute base या in presence of OH minus, बस इतना, इतना बोल देगा। तो तुम ये आर्ग्यूमेंट लेके जाओगे क्या, सर उसने परसेंटेज नहीं लिखा, ये लेके जा सकते हो? नहीं, क्यों? क्योंकि उसने तुमको एसिटाल्डिहाइड बोला है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन है। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो अजम्पशन ये कि you need to understand कि वो अल्डोल ही होने वाला है। आई होप ये बात अप्रिशिएट कर पा रहे हो आप लोग। मैं क्यों परसेंटेज के पीछे पड़ा हूं, मैं क्यों परसेंटेज के पीछे पड़ा हूं वो भी बताता हूं। क्योंकि अल्डोल माँगता है टेन परसेंट NaOH और कैनिजारो माँगता है फिफ्टी परसेंट NaOH। समझ रहे हो? कैनिजारो माँगता है, दोनों की सिमिलरिटी समझ में आ रही होगी, है ना? ये माँगता है टेन परसेंट, ये माँगता है फिफ्टी परसेंट। अब कुछ गधे बच्चे हमेशा क्या करते हैं, सर मेरे को नहीं समझा क्योंकि वो लोग ने ऐसा दिया था और परसेंटेज नहीं लिखा था। अरे लेकिन अगर वो HCHO देगा तो क्या तुम जज कर पाओगे कि वहाँ पे बाय डिफॉल्ट फिफ्टी परसेंट है? क्यों? क्योंकि कैनिजारो ही होने वाला है भाई। बात जा रही है दिमाग में, बोलो हाँ या ना। मैं तुम लोग को वो क्वेश्चंस बता रहा हूँ जिसमें वो तुमको घुमाएगा एग्जाम में, समझो बात को। फिर बोलोगे सर ऐसा क्वेश्चन आ गया, क्लियर हो गई बात? चलो, तो मैं तो पूरा पूरा लिख रहा हूँ टेन परसेंट NaOH, बट सिर्फ एरो पे OH माइनस भी रहेगा या जो भी रहेगा, ठीक है, वो बात खत्म हो गई। अब मेन मुद्दे पे आते हैं। मेन मुद्दा क्या है? इथेनल प्लस इथेनल, ठीक है, यहाँ पे एक एसिटाल्डिहाइड लिखा, यहाँ पे एक एसिटाल्डिहाइड। क्या आपको देखने में दोनों एकदम अजीब लग रहे हैं, अलग अलग दिख रहे हैं? You all are realizing that it's the same molecule I have written, see, but I have written it so differently, and this is the trick, this is the catch to writing aldol. तुम अगर इस तरीके से लिखना नहीं सीखे, फिर से मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, दिमाग में बिठा लेना, ठीक है। अगर आपने दूसरे कोई टीचर्स के वीडियोस देखे होंगे, कहीं से दूसरे टीचर से सीखा भी होगा किसी ने अगर, तो देख लो। मैं आपको ये क्लैरिटी के साथ बता रहा हूँ कि अगर आप ये तरीका नहीं सीखे ये वाला लिखने का, तो आप गड़बड़ करोगे। मैं ये नहीं बोल रहा वो टीचर गलत सिखा रहा है, वो सही सिखा रहा है, लेकिन जो स्टाइल है ना लिखने का, it will make it easy for you, trust me. देख लो यहाँ पे, तो ट्रिक सीखो लिखना कैसे। मुद्दा ये आपको ये समझना है कि एक मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल का अल्फा हाइड्रोजन, अल्फा हाइड्रोजन के पीछे क्यों पड़े? क्योंकि वही अटैक करने वाला है। अल्फा हाइड्रोजन क्या करने वाला है? अटैक करने वाला है। किसको? कार्बोनिल के ऑक्सीजन को। फिर से समझो, अल्फा हाइड्रोजन क्या करने वाला है बच्चों?
कार्बोनिल के ऑक्सीजन को क्या करने वाला है? अटैक करेगा। अच्छा आप बोलोगे सर थोड़ी देर पहले आपने एडिशन रिएक्शन में यही बताया था। हाँ, एडिशन ही तो है पहले स्टेप में, सही है। मैंने बार बार यही बोला था, hydrogen is going to attack the oxygen, बोला था कि नहीं बोला था बच्चों? आप बोलोगे हाँ सही बात है। तो कितना सही लग रहा है ना ये, अब समझ में आ रहा है। अच्छा, पाई बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू H और C H two C H O को जोड़ो, कितना इजी हो गया। एल्डिहाइड एज इट इज रह गया दूसरे वाले का। तो अब देखो क्या बना, नाम लिखो, नाम, चार कार्बन की चेन, ब्यूटरअल्डिहाइड, अल्फा, बीटा पे क्या है, OH है, बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटरअल्डिहाइड, बोलो हाँ या ना, एकदम बढ़िया। और अब ऊपर जाओ, मेरे पॉइंट्स में पहला लाइन क्या लिखा है, aldol is beta hydroxy aldehyde, hence proved, yes और नो, परफेक्ट। कैसे ये समझेगा, ये ऐसे। अच्छा मैं बताता हूं आप गलती कहां करते हो, और ये आप लोग भी करोगे हंड्रेड परसेंट, अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो करोगे गलती। तो यहां पर फंडा क्लियर रखना कि आपको स्ट्रक्चर किस तरह से लिखना है वो समझना, ठीक है। तो पहले स्टेप में ये हुआ। अच्छा, कुछ लोग जो ये सोच रहे हैं कि भाई न्यूक्लियोफिलिक एडिशन कहाँ है, वो जरा देखो। तो भाई ये H ने किसके फॉर्म में अटैक किया, प्रोटॉन के फॉर्म में, तो ये पूरा का पूरा न्यूक्लियोफाइल हुआ कि नहीं हुआ, और न्यूक्लियोफाइल आके ऐड हुआ कार्बन पे, हुआ कि नहीं हुआ, यस, है ना। तो इसलिए इसको न्यूक्लियोफिलिक एडिशन कहा। अब सेकेंड स्टेप में आ रहा है एलिमिनेशन। सेकेंड स्टेप में क्या आ रहा है, एलिमिनेशन। और एलिमिनेशन के लिए तो पता ही अपने को सेटजेफ रूल सबको आता है। अच्छा, एलिमिनेशन क्या करना है, हीट करो पानी निकाल दो, हीट करो पानी निकाल दो। कहां से निकाला, ये देखो, ये रहा OH ग्रुप। अच्छा, OH ग्रुप है, यहां पर तीन हाइड्रोजन थे, यहां पे दो हाइड्रोजन थे, कहां से निकालूंगा, दो हाइड्रोजन वाले पे, सीधी बात है, खत्म, वहां से निकाल दिया। अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड ब्यूटरअल्डिहाइड, पूरा नाम आईयूपीएसी में क्या होगा, ब्यूट टू इन अल हो जाएगा, यस और नो, ब्यूट टू इन अल, पानी निकल गया, कंडेंसेशन भी हो गया, एलिमिनेशन हो गया, final product alpha beta unsaturated aldehyde. Did everybody get this? इसका कॉमन नेम उस टेबल में दिया हुआ है जो मैंने अभी आ, इसमें बताया नॉमेनक्लेचर के वक्त। ये सेल्फ अल्डोल का एग्जांपल हो गया। सपोज एक जस्ट फॉर वेरिएशन, अगर एक फॉर्मेल्डिहाइड और एक एसिटाल्डिहाइड वो देता, तो पहले तो ये जज करो कि अल्डोल होगा कि कैनिजारो होगा। अल्डोल होगा, क्यों? क्योंकि एसिटाल्डिहाइड के पास अल्फा हाइड्रोजन है। मैंने क्या बोला, दोनों में से एक के पास ही चाहिए।
यस, कीटोन में एक एग्जांपल ले लो, मैं हर एक टाइप का आपको एग्जांपल कराऊँगा। अल्डोल को भर भर के एग्जांपल्स के साथ करना है अपने को, उसमें कोई कंजूसी नहीं करनी एग्जांपल्स। एसीटोन प्लस एसीटोन, क्या दोनों के पास अल्फा हाइड्रोजन है? है कि नहीं है? अच्छा, तो एसीटोन के ही दो मोल ले लिए, तो वो एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछेगा, फिर से समझ लो। तुम पूछते हो कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे फ्रेम होगा, तो वो ऐसे बोल देगा एसीटोन OH माइनस प्रोडक्ट, बस इतना ही पूछेगा वो, और कुछ नहीं पूछने वाला तुमसे। वो तुमको अज्यूम करना है, अच्छा एसीटोन है, ओके, OH माइनस के प्रेजेंस में, और कोई रिएजेंट दिया नहीं है, तो अंडरस्टूड है कि एसीटोन के ही दो मोल होंगे तो सेल्फ होगा, और एसीटोन के पास अल्फा हाइड्रोजन होता है तो सेल्फ अल्डोल होगा, तो प्रोडक्ट बनाना है। समझ रहे हो बात को? ऐसा वो क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में, ठीक है ना? तो पहले तो ये सीखो कि आइडेंटिफाई करना है, क्वेश्चन कैसे आइडेंटिफाई करना है। आई होप समझ में आया सबको ये, बच्चा पार्टी? यस, बहुत बढ़िया। अच्छा, एसीटोन को मैंने लिखा C H three C double bond O C H three, obviously carbonyl का, कार्बोनिल कार्बन का ऑक्सीजन, मेरा फोकस कार्बोनिल कार्बन के ऑक्सीजन पे है, समझे कि नहीं समझे, है ना? अच्छा, अ, फिर से वही मेरा क्रिकेट वाला जो मैंने तुमको एग्जांपल दिया, टीम टीम की बात कर रहा हूं, ऐसा समझ लो कि तुम्हारा अल्फा हाइड्रोजन जो है ये तुम्हारा अटैकिंग बैट्समैन है। ये क्या करता है, ऑपोजिशन के बॉलर की धुलाई करने जाता है, यस है ना, ऑक्सीजन तुम्हारा बॉल है, तुम्हारा अटैकिंग बैट्समैन जाके उसको मारने के लिए ट्राई कर रहा है। ऐसे भी याद कर सकते हो, तरीके तुमको मैं हजार बताऊँगा, तुमको याद रखना है बस, है कि नहीं, भूलना नहीं है, विजुअलाइज करना है। यस बच्चों, तो तुम्हारे अल्फा हाइड्रोजन अटैक किया। फिर से ध्यान से देखना कि मैंने तरीका क्या बनाया। मैंने एक एसीटोन मॉलिक्यूल के कार्बोनिल ऑक्सीजन को तुम्हारे सामने रखा है और दूसरे एसीटोन मॉलिक्यूल के अल्फा हाइड्रोजन को तुम्हारे सामने रखा है खोल के, समझ रहे हो? फिर ऐसा दिखाया कि अल्फा हाइड्रोजन इसको अटैक कर रहा है। क्या ये बात समझ रही है? कुछ बच्चे अगर इस तरह से लिखने की कोशिश करेंगे तो उनका लोचा हो जाएगा, देख लो, ट्रस्ट मी, तुम्हारे गड़बड़ होगी। ट्राई करके देख लो, तुमने ये मिस्टेक नहीं की तो फिर नाम बदल देना। हर एवरेज बच्चा ये गलती करता ही है, देख लेना। C H three C O H, अब बोलोगे सर मैंने ये तो फिगर आउट कर लिया कि यहां से ये जाएगा, अब ना यहां पे बना दिया, अब बाकी का आपको यहां नीचे बनाना पड़ता है और स्ट्रक्चर कुछ अजीब सा ही दिखने लगता है, लाइन में नहीं आता, समझ रहे हो? और फिर यहां पर बच्चे गड़बड़ करते कि अच्छा ये C H two C double bond O, फिर ये सी एच थ्री, ऐसा पूरा कुछ तो कॉम्प्लेक्स सा स्ट्रक्चर बनने लगता है, फिर आप खुद को ही डाउट करने लगते हो। तो इसीलिए फिर से कह रहा हूं, ध्यान से सुनना, स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ किया है उस पर फोकस करना और उसको उसी तरह प्रैक्टिस करना।
हम्म, ये रहा एक एसीटोन जिसका मैंने कार्बोनिल कार्बन आपके सामने रखा है, उसके आगे कुछ नहीं है, उसके ऊपर का जो मिथाइल ग्रुप है मैंने ऊपर लगा दिया ताकि वो बीच में इंटरफेयर ना करे। दूसरे वाले का मैंने आपको अल्फा हाइड्रोजन दिखा दिया। बाकी रिएक्शन बड़ा इजी है, हाइड्रोजन ने अटैक किया, क्या बना, OH ग्रुप। OH ग्रुप बन गया ना, तो क्या करना है आपको, ये जो पार्ट है ये एज इट इज सीधा जोड़ देना है, बस इतना आपका काम आसान कर दिया बच्चों। क्या किया मैंने देखो ना, ये पार्ट सीधा सीधा पूरा जोड़ दिया है, समझ रहे हो। और ये कब पॉसिबल है, जब आप ढंग से लिखोगे तब पॉसिबल है। I hope you are realising this everybody. Yes, फिर से देखो, H ने यहां पे अटैक किया, क्या बना, OH ग्रुप और ये पूरा। अब इसका नाम देखो तो 5 कार्बन की चेन है, पेंटाइन टू ऑन, IUPAC नेम तो ठीक है, बट अगर मैं इसको आपको, आपको इसका कॉमन नेम लिखने को बोलता तो आप बोलते ये फंक्शनल ग्रुप है, ये अल्फा है, ये बीटा है। क्या ये बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन है? क्या मेरी बात एक बार और प्रूव हो गई कि बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन बनता है? यस, है ना। तो आपने अगर गलती की तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपका हाइड्रोक्सी जो है वो बीटा पोजीशन पे नहीं आ रहा है। ये भी एक हिंट है, एक ट्रिक है समझने की कि आपका प्रोडक्ट सही बन रहा है कि नहीं। सारी चीजों को समझते जाओ। सेकेंड स्टेप में इजी है एलिमिनेशन, हीटिंग करनी है, एलिमिनेशन, OH और H को निकालो, वाटर मॉलिक्यूल निकल गया, क्या बन गया आपका अनसैचुरेटेड। ये इस कंपाउंड का नाम क्या है, 4 methyl pent 3 ene 2 one, है ना। मैंने शुरू में ही बताया था पेज 259 पे, very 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 important. 4 methyl pent 3 ene 2 one किसका प्रोडक्ट है, अल्डोल कंडेंसेशन ऑफ एसीटोन का प्रोडक्ट है। कॉमन नाम क्या है, मेसिटाइल ऑक्साइड, समझे। एमसीक्यू में वो क्या पूछेगा, mesityl oxide is formed by the aldol condensation of, ऐसा पूछेगा। जाओ क्वेश्चन पेपर उठा के देखो, हजार, हजार बार ये क्वेश्चन आपको मिलेगा। सीईटी का, जेई का, NEET का, कोई भी क्वेश्चन पेपर उठा के देखो। बातें समझ में आ रही है मैं कहां से क्या कोरिलेट करवा रहा हूं? तो ये हो गया हमारा सेल्फ कीटोल का एग्जाम्पल, अच्छे से समझ में आ गया। इसका मैंने बता दिया आपको, इसका कॉमन नेम क्या था, मेसिटाइल ऑक्साइड था, और मैंने आपको बताया कि टेबल में वो क्यों इंपॉर्टेंट लिखा हुआ था, है ना। और इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन हजारों बार आ चुके हैं। अगला है हमारा क्रॉस अल्डोल का एग्जांपल, और बहुत ब्यूटीफुल एग्जांपल है। क्रॉस अल्डोल का एग्जांपल कौन सा है बच्चों, एसीटोन प्लस एसिटाल्डिहाइड। पहले ये बताओ, दो अलग-अलग मॉलिक्यूल है, क्या दोनों के पास अल्फा हाइड्रोजन है या नहीं है? है, ठीक है। रिएक्शन कितनी बार होगा, अब ये नोट करना, बहुत प्यारा सा नोट लिखा हुआ है। क्या नोट लिखा हुआ है देखो, कि जब क्रॉस अल्डोल करोगे, यहां पर समझने की बात, सिंपल बात यह है, थोड़ी सी कॉमन सेंस यूज करो। तुम्हारे पास दो अलग-अलग चीजें हैं, जैसे मैं बार बार टीम का एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है? तो भाई तुम्हारी टीम ने प्रैक्टिस मैच खेला, सामने वाली टीम ने प्रैक्टिस मैच खेला, फिर एक बार तुम, तुम्हारे बैटर्स ने उनके बॉलर्स की धुलाई की, फिर एक बार उनके बॉलर ने तुम्हारे बैटर्स की धुलाई की, कॉम्बिनेशन बनेगा ना ऐसा। तो थोड़ा कॉमन सेंस लगाओ, एसीटोन वाला सेल्फ करेगा, पहले खुद ही सेल्फ कर लेगा, क्योंकि तुम्हारे पास तो एक मोल है, दो मोल है, मतलब कि एवोगैड्रो नंबर ऑफ पार्टिकल्स पड़े हैं ना बहुत सारे, तो एसीटोन क्या करेगा, पहले सेल्फ अल्डोल कर लेगा क्योंकि उसको कंडीशंस मिल गई। बोलो हाँ या ना, जो ऊपर दिखाया। एसिटाल्डिहाइड क्या करेगा, सेल्फ कर लेगा पहले, ठीक है। फिर alpha hydrogen of the acetaldehyde will attack the carbonyl oxygen of the acetone. समझ में आया? तीसरे स्टेप में बात समझ में आई सब बच्चों को? पहले मैंने क्या बोला, पहले एक अकेला वाला खुद सेल्फ कंडेंसेशन, सेल्फ अल्डोल करेगा, यस, क्योंकि उसके पास अल्फा हाइड्रोजन है। फिर सेकेंड स्टेप में दूसरा वाला भी सेल्फ अल्डोल करेगा क्योंकि उसके पास भी अल्फा हाइड्रोजन है। फिर थर्ड स्टेप में क्या होगा बताओ, पहले वाले का अल्फा हाइड्रोजन दूसरे वाले के कार्बोनिल ऑक्सीजन को अटैक करेगा, और फोर्थ स्टेप में क्या होगा, उल्टा, पहले वाले का, सेकंड वाले का अल्फा हाइड्रोजन उसके वाले कार्बोनिल ऑक्सीजन को अटैक करेगा। क्या ये बात समझ में आई सबको? यस और नो? तो पॉसिबिलिटी समझो, चार पॉसिबिलिटी है, दो, दो रिएक्टेंट है, चार पॉसिबिलिटी है, कॉमन सेंस यूज करो, राइट। तो पहले दो मैं क्यों नहीं लिख रहा, पहले दो मैंने क्यों नहीं लिखे, क्योंकि ऑलरेडी मैंने एसिटाल्डिहाइड का सेल्फ और एसीटोन का सेल्फ बता दिया ना तुम लोगों को। अच्छा, तुमको यह भी रियलाइज होगा बच्चों, ध्यान देना कि boards में ये लंबा लॉन्ग आंसर बन जाएगा, क्योंकि इतना, इतने सारे रिएक्शन आएँगे ना, दो दो स्टेप वाले, चार रिएक्शन, तो ये एटलीस्ट फोर मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन आएगा, या मिनिमम थ्री मार्क्स के लिए तो आएगा ये boards में, और बहुत बार आता है, बहुत बार रिपीट हुआ ये क्वेश्चन, ठीक है, क्रॉस अल्डोल। आई होप ये समझ में आ रही बात, ठीक है बच्चों। तो we will write step three and four, we will write step three and four, ठीक है। कैसे देखो, स्टेप थ्री में मैं क्या बोल रहा हूं कि तुम्हारे एसिटाल्डिहाइड का अल्फा हाइड्रोजन कहां है, ये रहा, तुम्हारे एसीटोन के कार्बोनिल ऑक्सीजन को अटैक करेगा, समझा। प्रोडक्ट तो तुम बना लोगे, बहुत इजी है। प्रोडक्ट क्या करोगे, OH ग्रुप, बाकी पूरा सीधा सीधा ऐड, क्या बनने वाला है, कैसे कंफर्म करोगे आंसर सही है, देखो बीटा हाइड्रोक्सी है, बोलो हाँ या ना, चेक कर लो, ये तुम्हारा फंक्शनल ग्रुप, ये अल्फा, ये बीटा, बीटा पे हाइड्रोक्सी है, है या नहीं है, करेक्ट आ रहा है आंसर, सही है। नाम तो आप लिख लोगे, नाम का कोई टेंशन नहीं। सेकेंड स्टेप में क्या हुआ, एलिमिनेशन हुआ, माइनस साइन, वाटर माइनस बोलो, माइनस एच टू ओ कर लो, एच टू ओ निकाल लिया, ओ एच और एच निकाल लिया, प्रोडक्ट बन गया। क्या ये बात क्लियर हुई?
ओके, अगला, अगला स्टेप, अगले स्टेप में उल्टा होगा ना बच्चों, कि अगले स्टेप में उल्टा क्या होगा कि इसका हाइड्रोजन, मतलब एसीटोन का हाइड्रोजन एसिटाल्डिहाइड के कार्बोनिल कार्बन, कार्बन को अटैक करेगा, करेक्ट? कार्बोनिल ऑक्सीजन को अटैक करेगा, सही है ना? क्या ये बात समझ पा रहे हैं आप लोग? बाकी फंडा सेम, तो यहां पर भी एक प्रोडक्ट मिला। तो आपको चार अलग-अलग रिएक्शंस हुए। एक लास्ट रिएक्शन मैंने यहां पे आपकी प्रैक्टिस के लिए रखा हुआ है, ये आपको लिखकर एक बार ट्राई करना है, ठीक है। मैंने स्टेप्स हिंट में दे दिए, बट स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करके ट्राई करना है, तभी आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि आपसे क्वेश्चन बन रहे कि नहीं। एसिटाल्डिहाइड प्लस बेंजाल्डिहाइड, पहले ये बताओ इसमें एसिटाल्डिहाइड में अल्फा हाइड्रोजन है या नहीं है? अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है। बेंजाल्डिहाइड में अल्फा हाइड्रोजन है या नहीं है? नहीं है। तो इसका क्या होने वाला है? कैनिजारो, इसका क्या होने वाला है? अल्डोल। क्या ये क्लैरिटी है आपकी लाइफ में? ठीक है। तो स्टेप नंबर वन में एसिटाल्डिहाइड सेल्फ अल्डोल कर लेगा, क्या ये रिएक्शन आप लिख पाएंगे? मैंने सिखा दिया है। स्टेप टू में बेंजाल्डिहाइड सेल्फ कैनिजारो करेगा, वो अपन अगले सेशन में करेंगे, ठीक है। वो चलो अभी नहीं आता, अभी अगले सेशन में सिखाऊंगा बेंजाल्डिहाइड सेल्फ कैनिजारो कैसे करता है, ठीक है। और तीसरे में क्योंकि अब एक ही अल्फा हाइड्रोजन है ना किसके पास, एसिटाल्डिहाइड के पास, तो उसका अल्फा हाइड्रोजन बेंजाल्डिहाइड के कार्बोनिल ऑक्सीजन को अटैक करेगा। क्या ये मौका बेंजाल्डिहाइड को मिलने वाला है? नहीं, क्यों? उसके पास अल्फा है। तो ये वैसा हुआ ना, तुम करते थे ना बचपन में, मेरा बैट है, मैं बैटिंग करूंगा और घर चला जाऊंगा, आउट हो गया तो घर चला जाऊंगा, करते हैं ना हम लोग बचपन में, बदमाश बच्चे। ये वैसा है, इसने बोला मैं अटैक करूंगा क्योंकि मेरे पास अल्फा हाइड्रोजन है, तेरे, तू नहीं कर सकता, तेरे पास नहीं है, तू सेल्फ कैनिजारो कर, कर और खुश रह। क्या ये बात समझ में आई? अच्छा, अगर उसको सेल्फ कैनिजारो करना रहेगा तो कंडीशन है ना कि भाई 50% एनएओएच मिलेगा तो वो करेगा, नहीं तो वो ये भी नहीं कर पाएगा। समझे कि नहीं समझे? यस और नो? बात समझ में आई? ठीक है। तो यहां पर कहां पर क्या कॉम्बिनेशंस बन रहे हैं आपको वो समझना है। मैंने अल्डोल के बारे में आपको सारी बातें, अलग-अलग एग्जांपल, सेल्फ, क्रॉस, कौन किसको अटैक कर रहा है, मैकेनिज्म क्या है, प्रोडक्ट क्या बन रहा है, उसके आईयूपीएसी नेम्स क्या है, वो सारी चीजें अल्डोल के बारे में यहां पर बता दी है। तो अल्डोल को अच्छे से पहले समझ लो, प्रैक्टिस कर लो। और जैसा मैंने कहा, मैं बार-बार कह रहा हूं, अल्डोल पे क्वेश्चन गारंटीड है। अल्डोल को ना पढ़ना मतलब बेवकूफी करना है, ठीक है। Whether it is your boards और योर सीईटी और योर NEET और your JEE, you have to study aldol condensation. I hope make sense to everybody. Yes, चलो लेट्स एंड दिस।